गुड आफ्टरनून, कैसे हैं आप लोग? चलिए, मेरा नाम सीए अंकित वार्ष्णेय और, अ, मैं 2011 क्वालिफाइड हूँ। 10 साल मुझे एज ए चार्टर्ड अकाउंटेंट बने हुए हो चुके हैं और पिछले 8-9 सालों से मैं टीचिंग में भी इंगेज हूँ। अ, एक 35 ईयर ओल्ड फर्म है, उसमें मैं एज ए पार्टनर, अ, मैंने जिसको ज्वाइन किया हुआ है और कॉरपोरेट्स को और बैंक्स वगैरह को, अ, ऑडिट करना हम लोगों का स्पेशलाइजेशन है। तो ये मैंने एक छोटा सा इंट्रो आपको अपना दिया। आप लोगों का इंट्रो मैं ड्यूरिंग क्लास लेता रहूँगा। और शुरू करते हैं हम लोग अपने एक नए सब्जेक्ट को, नाम है जिसका टैक्सेशन। पहले मैं थोड़ा सा आपको सब्जेक्ट का इंट्रो दूँगा और इंट्रो में मैं आपको बताऊँगा कि हमें क्या-क्या पढ़ना है, जो चीज़ हमें पढ़नी है उसमें से जो सवाल पूछे जाते हैं वो किस तरीके से पूछे जाते हैं, हमारे अटेम्प्ट करने की अप्रोच क्या रहेगी और जो मार्क्स हैं वो हम मैक्सिमम कितने ऑब्टेन कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं। अगर हम टैक्सेशन की बात करें तो आपके ग्रुप 1 में जो पेपर नंबर 4 है वो है आपका टैक्सेशन। आपका ये पेपर 4 टैक्सेशन 100 मार्क्स के लिए है और 100 मार्क्स में आप लोगों से दो चीज़ों को पूछा जाता है। एक आप लोगों से पूछा जाता है डायरेक्ट टैक्स और एक आप लोगों से पूछा जाता है इनडायरेक्ट टैक्स। डायरेक्ट टैक्स में हम लोग बात करें तो इसमें हम लोग डिस्कस करते हैं इनकम टैक्स को, और इनडायरेक्ट टैक्स में हम लोगों के सिलेबस में जो है वो है गुड्स एंड सर्विस टैक्स। प्यार से प्यार मोहब्बत में इसको हम लोग जीएसटी बोल देते हैं। अब आप लोगों के मन में सबसे पहला सवाल यहीं पर आ जाता है कि हम लोगों ने टैक्स को दो तरीके से क्लासिफाइड किया है, वन डायरेक्ट सेकंड इनडायरेक्ट। ऐसा क्लासिफिकेशन क्यों किया गया और क्यों हमने इनकम टैक्स को डायरेक्ट टैक्स कैटेगरी में रखा और क्यों हमने जीएसटी को इनडायरेक्ट टैक्स कैटेगरी में रखा। डेफिनेटली मैं आंसर करूंगा और मैं बड़ा सिंपल शब्दों में आप लोगों को अभी बस देखो केवल इंट्रो दे रहा हूँ इस चीज़ को, तो थोड़ा सा ब्रीफली समझाने की कोशिश करूँगा।
जब हम लोग इनकम टैक्स की बात करते हैं तो इनकम टैक्स जिस व्यक्ति पर लगाया जाता है डायरेक्टली उसी से कलेक्ट किया जाता है। टैक्स का बर्डन जिस व्यक्ति के पास पड़ेगा वही टैक्स सरकार को पे करेगा। मैंने इनकम कमाई, सरकार मेरे ऊपर इनकम टैक्स लगा देगी, then I have to pay such income tax. तो मेरे ऊपर लगाया गया, मैंने ही सरकार को पे किया, बर्डन भी मेरे ऊपर पड़ा। पर जब हम लोग इनडायरेक्ट टैक्स की बात करते हैं तो इनडायरेक्ट टैक्स में टैक्स का बर्डन किसी और को बियर करना पड़ता है और सरकार को जो टैक्स पे करता है वो कोई और करता है। जैसे बहुत सिंपल शब्दों में अगर बात करूँ तो जैसे आज आप एक मोबाइल की दुकान पे जाते हैं और एक मोबाइल फ़ोन को परचेज करते हैं, तो क्या मोबाइल फ़ोन की परचेज पर आप लोग गवर्नमेंट को, आप बिल पर जीएसटी पे करते हो या नहीं करते हो? या कोई भी गारमेंट्स परचेज करने जाते हो तो क्या आप लोग जीएसटी पे करते हो या नहीं करते हो? यस। पर क्या जो जीएसटी आपने पे किया, पॉकेट पे बर्डन किसकी पड़ रहा है? आपकी। आप फोन लेने गए तो डेफिनेटली वो पे, जो जीएसटी का अमाउंट है वो पे किसने किया? आप लोगों ने। पर क्या वो अमाउंट आपने डायरेक्टली टू गवर्नमेंट पे किया? नहीं, आपने किसको पे किया? To the dealer. और डीलर उस अमाउंट को क्या करेगा? पहुंचा देगा किसके पास में? गवर्नमेंट के पास में। तो पे करने वाला कोई और है, बर्डन किसी और के ऊपर पड़ा। डायरेक्टली उन्होंने आपसे टैक्स कलेक्ट नहीं किया, इनडायरेक्टली आपके ऊपर आपसे टैक्स कलेक्ट किया गया, इसलिए इसको हम लोग क्या बोल रहे हैं? Indirect tax. जनरली कोई भी टैक्स अगर आपके गुड्स पर और सर्विस पर लगेगा तो वो हमेशा किस तरीके से कैटेगराइज किया जाएगा? As indirect tax. Indirect tax का अगर हम लोग एक फीचर समझने की कोशिश करें तो it is always a consumption tax. Consumption tax मतलब जो भी गुड्स या सर्विस को कंज्यूम करेगा उसको उस टैक्स का बर्डन बियर करना पड़ेगा। जैसे अगर आप एक कस्टमर हैं और मैं एक डीलर, आप मेरे से कोई सामान लेकर गए तो आप इस सामान को खुद से कंज्यूम करने वाले हो या आगे जाकर फर्दर रीसेल करोगे? तो डेफिनेटली हम कंज्यूम करेंगे। अगर मोबाइल लेकर आए, बुक्स लेकर आए, पेन लेकर आए, कैलकुलेटर लेकर आए, तो ये सब चीज़ें हम खुद से कंज्यूम करने वाले हैं। तो आप कस्टमर हैं, आपको अल्टीमेटली उसका बर्डन बियर करना पड़ेगा। कस्टमर जो कष्टों से मरता है उसको हम लोग कस्टमर बोलते हैं। और जो टैक्स का बर्डन है वो केवल किसके ऊपर पड़ता है? कस्टमर के ऊपर पड़ता है। यही बेचारा हमेशा टैक्स के भी कष्टों से मरेगा इनडायरेक्ट टैक्स में। तो इनडायरेक्ट टैक्स का फीचर समझने की कोशिश कीजिए। लेवी किसी और पे होगा, पे कोई और करेगा, बर्डन किसी और के ऊपर होगा। जनरली गुड्स और सर्विसेज के ऊपर लेवी किया जाता है और कंजम्पशन बेस्ड टैक्स है, जो कंज्यूम करेगा उसी को इस टैक्स का बर्डन बियर करना पड़ेगा। हम लोगों को इनकम टैक्स में जो डिस्कशन करना होगा वो हमारे एग्जाम में पूछा जाएगा फॉर 60 मार्क्स, और जो हम लोग जीएसटी में डिस्कस करेंगे वो हमसे पूछा जाएगा फॉर 40 मार्क्स, और ऐसे आप लोगों का 100% पेपर कंप्लीट हो जाएगा। जब हम पेपर की बात करते हैं तो पेपर आप लोगों का जो होता है बेटा दो पार्ट में आता है। पेपर जो होगा वो आपका किसमें होगा, दो पार्ट में, part one and part two. Part one जो होगा वो आपका होगा एमसीक्यू, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। यहाँ पर भी पीछा नहीं छोड़ते ये, नहीं बेटा यहाँ पर भी पीछा नहीं छोड़ेंगे, यहाँ पर भी आपसे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस पूछे जाएँगे और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो होंगे वो आपके टोटल 30 मार्क्स के होंगे। और पार्ट टू क्या होगा हमारा, सब्जेक्टिव होगा, जहाँ पर क्वेश्चन दिए जाएँगे, आपको आंसर करना पड़ेगा। कोई थ्योरी क्वेश्चन भी हो सकता है, कोई प्रैक्टिकल क्वेश्चन हो सकता है जिसको आपको सॉल्व कर कर दिखाना पड़ेगा। That is for 70 marks. In 30 और 70 मार्क्स का जो रेशियो रहता है वो बिल्कुल सिक्स इस टू फोर के रेशियो में रहता है। मतलब यहाँ पर अगर हम लोग बात करें तो 18 मार्क्स के जो एमसीक्यू होंगे वो आपके कहाँ से होंगे, 18 मार्क्स के जो एमसीक्यू होंगे वो आपके डायरेक्ट टैक्स डीटी से होंगे, और 12 मार्क्स के जो एमसीक्यूज होंगे वो बेटा आपके कहाँ से होंगे, इनडायरेक्ट टैक्स जीएसटी से होंगे। सेम यही पैटर्न यहाँ पर रहेगा 60-40 का। तो पेपर को समझने की कोशिश करते हैं कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी रहते हैं, सब्जेक्टिव भी रहते हैं। सब्जेक्टिव में आपके जो क्वेश्चन होते हैं वन एंड हाफ मार्क का, हाफ मार्क्स के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। 3 नंबर का एक क्वेश्चन दे दिया जाता है, दो पार्ट होते हैं, तो ऐसे में हर एक जो पार्ट हो गया वो कितने के लिए हो गया, 1.5 मार्क्स के लिए हो गया, और मैक्सिमम 10 मार्क्स के लिए, 14 मार्क्स के लिए भी आपके क्वेश्चंस आपके सब्जेक्टिव में पूछे जाएँगे। मतलब, मतलब वैरायटी रहेगी क्वेश्चंस की, ऐसा नहीं कि केवल बड़े क्वेश्चंस होंगे, छोटे क्वेश्चंस होंगे, मल्टीपल चॉइस होंगे, सब्जेक्टिव होगा, ऐसा नहीं, पूरा वैरायटी है। अब अगर मैं बात करूँ तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछने से पेपर आसान होता है या टफ होता है? तो अगर मैं अपनी ओपिनियन बताऊँ तो मेरी ओपिनियन के अकॉर्डिंग अगर एग्जाम में मल्टीपल चॉइस पूछे जा रहे हैं तो पेपर जो है वो टफ रहता है। अगर मैं 4 नंबर का एक क्वेश्चन पूछूँगा तो वो मैं एक ही कॉन्सेप्ट से पूछ सकता हूँ, पर अगर मैं 4 नंबर में 4 मल्टीपल चॉइस पूछूँगा तो मैं 4 कॉन्सेप्ट को कवर कर सकता हूँ। प्रोबेबिलिटी आपके ना आने के क्वेश्चंस की कहाँ पर ज़्यादा है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में। कॉन्सेप्ट आता होगा, आप 4 नंबर का पूरा का पूरा क्वेश्चन अटेम्प्ट कर जाओगे। मैं 4 मल्टीपल अलग अलग डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स दूँगा, हो सकता है कोई आता हो कोई ना आता हो, तो पेपर टफ एमसीक्यू में ज़्यादा रहता है। दूसरी बात, एक तरीका होता है जैसे आप लोग थ्योरी पेपर में खास तौर से समझते हो कि हम लोग हेडिंग हेडिंग पढ़ लेते हैं, अंदर का तो लिख ही देंगे, और आज तक हम लोग ऐसा करते करते यहाँ तक आ चुके हैं। तो हम लोगों का कॉन्फिडेंस जो है वो बहुत हाई लेवल पे है कि है ना, केवल कॉन-, अ, हेडिंग हेडिंग याद कर लो, अंदर का तो बनाकर लिख देंगे, 4 नहीं देगा तो 3 तो दे ही देगा।
तीन नहीं देगा तो दो तो दे ही देगा, पास हो जाए। पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के रिगार्डिंग अगर आप ये अप्रोच रखते हो अपने पढ़ाई की तो कभी भी आप अच्छे नंबर नहीं ला सकते हो। क्यों नहीं ला सकते? क्योंकि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कभी भी किसी हेडिंग से नहीं पूछे जाते हैं, बल्कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हमेशा हो सकता है कि किसी हेडिंग के किसी अंदर के पॉइंट से पूछा गया हो। तो ऐसे में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन अगर आपको अटेम्प्ट करना है तो आपको ऐसे में अपनी पढ़ाई बहुत डिटेल में करनी पड़ेगी, बहुत डिटेल में करनी पड़ेगी, एक एक चीज को पढ़ना पड़ेगा, तभी आप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हैं। Otherwise multiple choice question attempt करना बहुत दूर की बात हो जाएगी। पर हाँ, अगर आपने तैयारी बहुत अच्छे से की है तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आपके लिए अच्छे नंबर लेने के लिए वरदान साबित हो सकता है। जैसे आपकी अप्रोच थी ना, चार में से दो दे देगा, तीन दे देगा, पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में क्या ऐसा हो सकता है कि एक में से आधा दे देगा? नहीं, या तो ठीक है या गलत है, ठीक है तो पूरे नंबर, नहीं है तो जीरो नंबर। तो आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में सबसे पहला क्या फायदा होता है अगर आपकी तैयारी बहुत अच्छी है कि आपको सॉलिड मार्क्स मिलने वाले हैं, मतलब कोई ऐसा नहीं कि कटिंग होने वाली है, नंबर नहीं मिलने वाले। और वैसे मैं अभी थोड़ी देर में आऊँगा कि जो ये चार में से तीन मिल जाएँगे, दो मिल जाएँगे, क्या ऐसा होता है सीए एग्जाम में? या अगर चार नंबर का थ्योरी क्वेश्चन है तो चार में से चार भी मिल सकते हैं। तो मैं अभी बस व्हाट्सएप उसी चीज़ के लिए लॉगिन किया था, दिखाऊँगा अभी आपको। तो पहली बात, सॉलिड मार्क्स मिलते हैं। दूसरी बात, अगर आप मल्टी अपनी पढ़ाई को बहुत अच्छे से प्लान करके चलते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को अच्छे से अटेम्प्ट करते हैं, तो पता है आपके है ना टाइम सेविंग भी होती है। टाइम सेविंग कैसे? आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होगा तो बहुत बड़ी कैलकुलेशन तो उसमें इन्वॉल्व नहीं होगी। जब आप पढ़ेंगे तो हो सकता है कि आपको पढ़ते पढ़ते ही उस चीज़ का आंसर क्या हो, समझ में आ जाए, आंसर आपको रिकॉल हो जाए, प्रोविजन आपको ध्यान में आ जाए और फटाफट आपको कोई कैलकुलेशन पेपर में करके तो दिखानी नहीं है, ओ एम आर शीट है, आपको सर्कल करना है, आगे बढ़ जाना है। पर अगर कोई क्वेश्चन अगर हम लिखने के लिए थ्योरी का आए या प्रैक्टिकल आए तो हमें उसको सॉल्व करना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा, ज़्यादा टाइम लगेगा। हम लोगों के साथ में एक प्रॉब्लम रहती है, प्रॉब्लम क्या रहती है कि हम हंड्रेड परसेंट पेपर अटेम्प्ट नहीं कर पाते। क्यों नहीं कर पाते? क्योंकि हमारा टाइम जो है वो लिखने में ज़्यादा चला जाता है। पर अगर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हैं और आप उनको पहले कर लेते हो तो ऐसे में आप बहुत कम समय में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को कंप्लीट कर सकते हो और बाकी बचे हुए टाइम में आप अपने सब्जेक्टिव पेपर को अच्छे से प्लान कर सकते हो। तो ये फायदा है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का कि आपको कहीं ना कहीं समय भी बचेगा, टाइम सेविंग भी होगी। ठीक है सर, टाइम सेविंग भी होकर चलेगी। तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पर हम बहुत अच्छे से फोकस करते हुए चलेंगे, जिस किसी भी पॉइंट से बनने के आसार होंगे मैं आपको बताता हुआ चलूंगा। अगर हम लोग बात करते हैं सीए एग्जाम्स की, तो सीए एग्जाम्स में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस का भी आज की डेट में पैटर्न चेंज हो चुका है। पैटर्न कैसे चेंज हो चुका है? आपके यहाँ multiple choice question for one marks भी पूछे जाते हैं, फॉर टू मार्क्स भी पूछे जाते हैं। आपके यहाँ पर multiple choice question direct question भी दे रखा होता है और एक केस स्टडी दे रखी होती है।
आपको एक केस दे रखा होगा, उस केस के बेस्ड होकर आपको चार से लेके पाँच एमसीक्यू दे रखे होंगे और आपको केस के आधार पर उन सारे के सारे एमसीक्यू का क्या करना होगा, जवाब देना होगा। तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में भी डिफरेंट पैटर्न रहेंगे, बड़े multiple choice question for two marks, कुछ छोटे एक नंबर के लिए, कुछ केस स्टडी। ठीक है, तो ये आपका एक तरीका बताया मैंने मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का। अब बात आती कि क्या हम लोगों के नंबर कट जाते हैं, क्या हम लोगों के नंबर कट जाते हैं, पूरे नंबर मिलते हैं या नहीं मिलते हैं। तो बेटा अगर मैं बात करूं जो जीएसटी है forty marks, you can score forty out of forty. GST में थ्योरी बहुत ज़्यादा पूछी जाती है क्योंकि जो न्यूमेरिकल एस्पेक्ट्स हैं बहुत कम हैं। थ्योरी क्वेश्चन आप हर एक एग्जाम में देखोगे पूछे जाएंगे ही जाएंगे। 28 मार्क्स सब्जेक्टिव है, उसमें थ्योरी भी होगा न्यूमेरिकल भी होगा, पर स्टिल क्या हम 40 आउट ऑफ 40 टारगेट कर सकते हैं? तो यस। और मैं आगे बढ़ने से पहले बात करूंगा उसी चीज़ पर, आपको दिखाता हूं कि ऐसा होता है या नहीं होता। ये एक बच्चे की चैट है और ये कुछ दिन पहले की ही चैट है, कुछ दिन पहले की क्या, यस्टरडे, कल की चैट है। नवीन जिंदल टैक्स नाम से ये नंबर सेव है। बच्चा हरियाणा में रहता था, झज्जर में पेन ड्राइव क्लास ली थी इस बच्चे ने और इसका, इसने अपना कुछ ओपिनियन शेयर किया, उसको सुनिए जरा। सर मेरे जीएसटी में 40 आउट ऑफ 40 आए थे इन जनवरी अटेम्प्ट, मतलब कुछ समय पहले जब कोविड हुआ था तो जनवरी में पेपर हुए थे और उस अटेम्प्ट में इस बच्चे का कहना है कि मेरे 40 आउट ऑफ 40 थे जीएसटी में एंड इनकम टैक्स में जितना किया 80 आउट ऑफ 80 एमसीक्यू वो पूरे आए, मतलब 58 marks he attempted and he got 58 marks. आगे की लाइन आपके लिए इरिलीवेंट हो सकती है, इसलिए मैंने आपका ही क्लास रिकमेंडेशन किया है अपने फ्रेंड्स को भी। वो एक अलग बात है, वो तो बच्चे के ऊपर डिपेंड करता है। अगर बच्चा खुश रहता है, समझ में आता है तो बच्चे हम लोगों को रेफर करते हैं, वो एक अलग बात हो गई। पर जितना मैं आपको दिखाना चाह रहा था, बस मैं ये दिखाना चाह रहा था कि अगर हम ये सोचते हैं कि थ्योरी में पूरे नंबर नहीं मिलते, तो बेटा ये ऐसा नहीं है। हम कोई ग्रेजुएशन का एग्जाम थोड़ी लिख रहे हैं जहाँ हमें आ, मतलब पेपर कितने नंबर ऑफ पेजेस में अपने अपना आंसर लिखा है, इस बेसिस पर हमें नंबर दिए जाएंगे। यहाँ पर आपको प्रोफेशनल एग्जाम में कंटेंट बेस्ड आप अगर बात करें तो आपको नंबर मिलने हैं। कंटेंट आप पूरा लिख कर आओगे आपको पूरे नंबर मिलेंगे, कंटेंट आप पूरा नहीं लिखोगे आपको पूरे नंबर मिलने वाले नहीं है। पर एक्चुअली क्या है ना, हम लोगों की आदत खराब हो गई है ग्रेजुएशन करते करते। सब लोग ग्रेजुएशन कर रहे होंगे या किसी की हो चुकी होगी, और वहां पर आदत है हम लोग की क्या जितने नंबर ऑफ पेजेस में आंसर करेंगे उतना ही हमें मिलेगा नंबर। पर क्या ये अप्रोच ठीक है? और देखो हम लोगों को पता है नहीं भी आता है तो भी हम पेजेस भर देते हैं।
ये हमारे पास कला है, है ना, बाकी सब विज्ञान है, बस यही एक कला है। आपको कोई भी क्वेश्चन दे दिया जाए, कोई भी क्वेश्चन दे दिया जाए, और पता नहीं, देखो बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं जो थ्योरी के रिगार्डिंग मुझे परेशान करती हैं और आप लोग वैसा कर कर आते हो। जैसे बचपन में क्या होता था कि आपको जैसे किसी क्वेश्चन को दिया गया फॉर फोर मार्क्स और पूछा गया कि इस पर्टिकुलर चीज़ के एडवांटेज और डिसएडवांटेज बताइए, ये नहीं लिखा है कि एनी फोर, पर चार नंबर का क्वेश्चन है तो आपने कहीं ना कहीं धारणा बना ली, अज्यूम कर लिया कि चार एडवांटेज और चार डिसएडवांटेज ही हमें लिख कर आने, ना एक ज्यादा ना एक कम। अब भले ही उसके तीन ही एडवांटेज हो, पर नहीं, हम लिख के चार ही आएँगे, कुछ भी हो जाए। पहले तीन हेडिंग डाल के लिख के आएँगे, चौथा वाला तीनों बातों को मिलाकर चौथा बनाकर आएँगे और बता देंगे कि हेडिंग डाल के नहीं लिखा, ये हमने बना के लिखा है, पर नहीं, लिख के चार आएँगे। होता है या नहीं होता है? तो क्यों? क्योंकि हम लोग इस चीज को अडॉप्ट कर चुके हैं कि चार नंबर का है तो चार ही चीजें हमें क्या करनी है, लिखनी है। पर कहाँ लिखा है यार कि पहली बात कि चार एडवांटेज लिखो, चार डिसएडवांटेज, जितने एडवांटेज है उतने लिखो, जितने डिसएडवांटेज है वो लिखो। आप लोग नहीं पर तो पूरा लिख के कोई क्वेश्चन थ्योरी का आपको दिया जाता है और आपको बिल्कुल नहीं आता, बिल्कुल नहीं आता, पर तब भी आप आधा पौना पेज तो मतलब नॉर्मल है, तो हम इतना मतलब कुछ भी कर लें, हम तो इतना लिख ही सकते हैं। कैसे? पहले एक बार हम क्वेश्चन लिखते हैं, कोई भी कॉन्सेप्ट हो तो एक आध लाइन तो हम जानते ही होंगे उसके बारे में, वो लाइन लिखते हैं। उसके बाद फिर लिखते हैं in other words we can say, in other words we can say. फिर मतलब उस एग्जामिनर को एक बार में समझ में नहीं आएगा, हम उसको आसान शब्दों में फिर से समझाने की कोशिश करते हैं, उसको फिर इन अदर वर्ड्स समझाते हैं, फिर एक बार क्वेश्चन लिख देते हैं और फिर देखते हैं कि हाँ आधा पेज तो भर गया। चार नहीं देगा तो तीन तो दे ही देगा। मतलब आप सोच रहे हो कि आप खुद से कहाँ सोच रहे हो कि तीन दे देगा, क्योंकि आपको भी पता है कि मैंने लिखा क्या है, आपको पता है कि मैंने लिखा क्या है, मैंने जो लिखा है उसमें मुझे तीन भी मिलने वाले नहीं है, पर मैं सोच लेता हूँ तीन तो दे देगा। बाहर निकल के आते हो, दूसरा पू-, दोस्त पूछता है कैसा पेपर गया, भाई फाड़ दिया बुरा, सौ में से सौ, भाई अरे सौ में से तो हम बचपन से करते हुए आ रहे हैं, कभी मिले? क्यों नहीं मिले? कभी सोचा नहीं? सोचा क्यों नहीं सोचा? कि पास हो गए उसके बाद कौन सोचता है कि है ना कि सौ में से सौ नहीं आए, पर क्यों नहीं आए? क्योंकि आपके लिखने में कहीं ना कमी थी, आपने एट पर जो भी रिक्वायरमेंट होगी या जो भी स्टैंडर्ड होगा उसके अकॉर्डिंग आपने आंसर नहीं किया होगा, इसलिए आपको कभी सौ में से सौ नहीं आए। पर कभी हमने इस पर विचार क्यों नहीं किया? क्योंकि हम कभी फेल नहीं हुए। पर ये सीए बॉस सब कुछ सिखा देता है, आपको ये भी सिखा देगा कि आपको अपने आंसर्स रिव्यू करने हैं जो हम अब तक नहीं करते।
तो मैं इतना बोलना चाहता हूँ कि थ्योरी में भी बच्चे पूरे में से पूरे नंबर मिलते हैं। जैसे 40 आउट ऑफ 40 अगर इस बच्चे ने टारगेट किए, अचीव किए, तो मैं बोल रहा हूँ कि थ्योरी आती है, तो इसका मतलब इसको थ्योरी में क्या है, पूरे में से पूरे नंबर मिले हैं। पर हमारा जो आंसर है वो परफेक्ट होना चाहिए। पता है दिक्कत क्या है? दिक्कत ये कि हम अपने आप को होशियार और एग्जामिनर जो कॉपी चेक करने वाला है उसको बेवकूफ समझते हैं। आपको भी पता है कि आंसर चार लाइनों का है, तो क्या केवल आपको ही पता है ये आंसर चार लाइनों का है? क्या मुझे एग्जामिनर को नहीं पता? और पर हम लिख के आएँगे चार नंबर में, चार लाइनों में आंसर खत्म हो जाएगा, तो फीलिंग नहीं आएगी कि यार चार नंबर का क्वेश्चन हमने अटेम्प्ट किया है, हम तो बढ़ाएँगे, आधा पेज तक लेके जाएँगे, दस लाइनों तक लिखेंगे। तो मुझे भी तो पता है यार आपने चार लाइनों का आंसर दस में लिखा है तो कुछ ना कुछ फेंका है, हाँ या ना? तो मुझे भी पता है तो यार आप फेंक रहे हो तो यार मैं तो कैसे पूरे नंबर दे दूँगा। दूसरा, एक आपकी राइटिंग बता देती कि आप किस आंसर को फेंक रहे हो, किसको नहीं फेंक रहे हो। पहला क्वेश्चन करोगे, ओह क्या राइटिंग है, मतलब सजा सजा के सजा सजा के कि ओह मतलब चार चाँद लग गए। और लास्ट आंसर लिखोगे तो ओह क्या राइटिंग है। पहला वाला ओह क्या राइटिंग है और बाद वाला ओह क्या राइटिंग है। वो वाली लास्ट वाली राइटिंग ऐसी कि मैं पढ़ूं या खुदा। हमें पता बस खाना पूर्ति कर रहे हैं, हमें आंसर तो आता नहीं है, बस पेज भरने, लाइन भरनी है, समय बचा हुआ था तो बस लिख दिया है, घिचपिच हो गया है कि तुम सही से पढ़ना लिख पढ़ना लो कि हमने क्या लिखा है, हमें कॉन्सेप्ट कितना आता है, तो हम उस तरीके से आंसर करके आते हैं। तो कहीं ना कहीं हम खुद से बता रहे हैं कि भाई साहब इस क्वेश्चन को चेक मत करना, ये फेंका हुआ है। वो भी क्या करता है, लास्ट में काट के जीरो दे देता है, कहता है कि चलो दुआओं में याद रखना। तो बेटा दिक्कत कुछ नहीं है, अगर पढ़ाई को सही तरीके से मैनेज किया जाए तो आप लोग 100 आउट ऑफ 100 टारगेट कर सकते हो। अकाउंट्स, कॉस्ट, एफएम ये ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जिसमें आज तक 100 आउट ऑफ 100 आ चुके हैं। इंटरमीडिएट लेवल पर ही बात कर रहा हूँ, कॉस्ट में 100 आउट ऑफ 100 अब तक आ चुके हैं। Accounts, advance account 100 out of 100 आ चुके हैं। बस न्यूमेरिकल्स में बात करें तो टैक्स ही एक ऐसा पेपर बचा है जिसमें 99 तक बच्चा पहुँचा हुआ है, अभी भी 100 का आंकड़ा टच करना बाकी है, पर किया जा सकता है। 99 आने का मतलब समझ रहे हो कि उसको फिर से अगेन थ्योरी में क्या हुए हैं, पूरे नंबर मिले हैं। थ्योरी में कहीं ना कहीं पूरे नंबर मिले हैं, पर एक नंबर का हो सकता है उसने कहीं गलत किया हो। मैं अपने एक नहीं ऐसे 50 स्टूडेंट्स को जानता हूं कि जिन्होंने, जिनका एक्यूरेसी लेवल बहुत परफेक्ट था, बहुत परफेक्ट मतलब जिन्होंने जितना अटेम्प्ट किया ऑलमोस्ट उतने नंबर आए, 2-3 नंबर कम आए। तो ऐसा नहीं कि थ्योरी में नंबर नहीं मिलते। मैं बार-बार थ्योरी पे इसलिए जोर दे रहा हूँ क्योंकि थ्योरी पूछी जाती है और थ्योरी के रिगार्डिंग हमारा परसेप्शन बना है कि हमें पूरे नंबर नहीं मिलते।
दूसरी दिक्कत थ्योरी के रिगार्डिंग क्या है वो मैं आपको समझाता हूँ। जब भी हम लोग पढ़ने की कोशिश करते हैं, जब भी हम रिवाइज करने की कोशिश करते हैं अपने सब्जेक्ट्स को, लाइक अकाउंट्स ले लीजिए, लाइक कॉस्ट ले लीजिए, लाइक टैक्स ले लीजिए, ऐसा कोई भी पेपर जिसमें थ्योरी भी है और न्यूमेरिकल्स भी है, जब भी आप रिवाइज करते हैं तो आप कभी थ्योरी रिवाइज नहीं करते, आप सीधे उठाते हो उसके न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल बनाना शुरू कर देते हो और काम खत्म। कभी आप थ्योरी को रिवाइज करके देखते हो कि इस चैप्टर से रिलेटेड थ्योरी क्या है? नहीं, वो तो हम एग्जाम टाइम में याद करेंगे, अभी से याद कर लिए भूल जाएंगे, बिना बात क्यों टाइम खराब करें, अभी टाइम खराब हो जाएगा, एग्जाम टाइम में हम याद करेंगे, याद तो ताज़ा ताज़ा पढ़ेंगे, ताज़ा ताज़ा याद रहेगी, जाके लिख देंगे। पर दिक्कत दूसरी क्या है, आपके राइटिंग स्किल्स का डेवलप ना होना। आप लोग जब एग्जाम में जाते हो, लिखना शुरू करते हो थ्योरी क्वेश्चंस, आप लोग थ्योरी अटेम्प्ट कर चुके हो फाउंडेशन में भी और आप समझ रहे होगे मेरी बात को। कई बार जब थ्योरी प्रॉब्लम्स आपके सामने आती हैं और जब आप उनको लिखना शुरू करते हो तो आप लोग पहले सोचते हो कि मैं अपने आंसर को शुरू कहां से करूं, बस एक बार शुरू हो जाए, खत्म तो कर देंगे, कितने पेज में करना है वो भी हम जानते हैं, पर दिक्कत केवल कहां पे है, स्टार्ट कहां से करें, वो स्टार्ट पॉइंट आपको नहीं मिल पाता। पर अगर आप थ्योरी को ड्यूरिंग the classes revise करो और उनको लिख कर देखो तो आपकी ये प्रॉब्लम भी खत्म हो सकती है कि हम लोग अपने आंसर की शुरुआत कहाँ से करें। कंटेंट कम पड़ जाता है। आप एग्जाम में पहली बार जाकर लिख कर देखते हो तो क्या जितना याद किया पूरा का पूरा याद हो जाता है? नहीं, हम याद करते हैं इतना, रहता है इतना, लिखते हैं इतना, नंबर एक्सपेक्ट करते हैं इतने, इतने नंबर का क्वेश्चन होता है, एक्सपेक्ट करते हैं इतने और आते हैं इतने, तो वो रेशियो जो है बाद में कहीं ना कहीं इक्वल हो ही जाता है। तो दिक्कत आप अपनी समझिए कि हम लोगों की जो दिक्कत है वो कहीं ना कहीं हमारे में ही है, पर हम लोग जानते हैं कि कैसा पेपर कर कर आए कैसा नहीं, और जैसी रिजल्ट आने को होता है हम लोग अपने घर में माहौल बनाना शुरू कर देते हैं, पापा बहुत टफ रिजल्ट आता है, बहुत कम आता है, क्योंकि पापा को भी मेंटली प्रिपेयर कराना है कि है ना कुछ भी हो सकता है। तो ऐसा नहीं है कि रिजल्ट कम आता है, पर कुछ लोग तो पास करते हैं, तो कुछ लोग जो पास कर रहे हैं उसमें हम क्यों नहीं। तो ये पहली क्लास पे डोज इसलिए दे रहा हूँ कि जिससे आप लोग स्टार्टिंग से ही अपना एक फोकस, एक टारगेट क्लियर कर सको कि मुझे अपने पढ़ाई का जो तरीका है वो इन डेप्थ लेकर चलना है, हेडिंग हेडिंग लेकर चलूंगा कुछ नहीं होने वाला, डिटेल्ड पढ़ाई करनी है, छोटी से छोटी पॉइंट को भी देखना है, थ्योरी को इग्नोर नहीं करना, प्रैक्टिकल तो करेंगे ही करेंगे, थ्योरी भी करके चलेंगे। तो हम लोग इसके साथ में अब स्टार्ट करते हैं अपने स्टार्ट करते हैं अपने आज के लेक्चर को। सबसे पहले हम लोग बच्चे डिस्कस करेंगे जीएसटी को। जब जीएसटी हमारा कंप्लीट हो जाएगा then हम लोग डिस्कस करेंगे इनकम टैक्स को। तो शुरू करते हैं हम लोग अपने गुड्स एंड सर्विस टैक्स पर।
Goods and service tax GST. हम बाकायदा नोट्स बनाकर चलेंगे, हम बाकायदा नोट्स बनाकर चलेंगे और हर चीज़ पे खूब मल्टीपल एग्जाम्पल्स कर कर देखेंगे। एग्जाम्पल ही एग्जाम्पल होंगे, एग्जाम्पल की बाढ़ आ जाया करेगी कई कई बार तो आप लोगों के यहाँ। गुड्स एंड सर्विस टैक्स, पहले मेरी बात को केवल समझेंगे, अभी लिखने का नहीं है, जब लिखने का होगा तो मैं आपको बता दूंगा कि बच्चे यहाँ से लिखने का है, आप लोग लिख सकते हैं। और शुरू करते हैं और मैं पहले आपको थोड़ा सा इंट्रो देना चाहता हूँ। कोई मुझे बता सकता है कि जो जीएसटी है वो इफेक्टिव कब से हुआ? मैं डेट नहीं जानना चाहता क्योंकि डेट याद हो ऐसा बहुत ही रेयर होगा, पर कोई टेंटेटिव नियर अबाउट ईयर भी बता सकते हैं तो मुझे चलेगा। 2000, 2017, 1/7/2017 was the date जिस दिन जीएसटी आपका क्या हुआ, इफेक्टिव हुआ, लागू किया गया। मेरा एक बड़ा सिंपल सा सवाल मेरे मन में आ जाता है कि क्या गुड्स एंड सर्विस टैक्स के बाद ही हम लोगों ने गुड्स और सर्विसेज पर टैक्स लागू किया, या इस डेट से पहले भी गुड्स और सर्विसेज पर टैक्सेस लगाए जाते थे? आपके मन में क्या होता है? लगाए जाते थे, बिल्कुल ठीक, लगाए जाते थे। पर ऐसी क्या दिक्कत आ पड़ी कि हम लोगों को वो पुराने टैक्स सिस्टम को हटाना पड़ा और उसकी जगह हम लोगों को एक नए tax system goods and service tax को लाना पड़ा? क्या दिक्कत रही होगी? लॉ मेकर खाली बैठा होगा, बहुत दिनों से लॉ नहीं बनाया, कोई नया लॉ इम्प्लीमेंट नहीं किया, तो नया लॉ बनाते हैं, आज नया लॉ लागू करेंगे, ऐसा? या पुराने सिस्टम में कुछ कमियां रही होंगी? कमियां रही होंगी। आखिर क्या कमियां रही? तो मैं आप लोगों से सबसे पहले बात करना चाहता हूं कि जीएसटी लाने की जो नीड थी वो नीड क्या रही। किसी भी चीज़ का जो ओरिजिन है वो किसी ना किसी रीजन के लिए, और क्या रीजन रहा जिसकी वजह से हम जीएसटी को लेकर आए। तो मैं सबसे पहले बात करना चाहता हूं आप लोगों से कि हम जीएसटी को क्यों लाए, और जब इस बात को हम समझ जाएंगे कि हम जीएसटी को क्यों लाए तो फिर हम लोग जीएसटी लाने का मेन मकसद समझ सकते हैं। या मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूं कि what are the advantages of GST, तो कौन-कौन से एडवांटेज रहे होंगे जो पुराने सिस्टम के डिसएडवांटेज रहे होंगे? भाई हमने उन्हीं को तो खत्म किया होगा, वो हमारे जीएसटी के क्या बने होंगे, एडवांटेजेस बने होंगे। तो बेटा मैं आप लोगों से बात करना चाहता हूं और one time examination question advantages of GST बताइए, one time examination question advantages of GST बताइए। तो इसका मतलब अब ऐसा नहीं कि मैं आपको नीड समझा रहा हूं तो ये बस फालतू की बात है।
इसका हमारे एग्जाम से कोई लेना देना नहीं है बेटा, एग्जाम में भी पूछा जा सकता है, तो इसलिए मेरी बातों को अब थोड़ा सा ध्यान से समझते हुए चलेंगे। गुड्स एंड सर्विस टैक्स, और सबसे पहले मैं आपको समझाना चाहता हूँ need of GST, need of GST या फिर डिसएडवांटेजेस ऑफ ओल्ड रिजीम, या फिर आप बोल सकते हो कि पोजीशन बिफोर जीएसटी, किसी भी तरीके से। नीड ऑफ जीएसटी क्या रही, तो मैं आपको कई सारे पॉइंट्स से समझाना शुरू करूंगा कि जीएसटी की नीड आखिर क्या रही या पुराने सिस्टम में डिसएडवांटेजेस क्या-क्या रहे। पहले पॉइंट को समझाने की कोशिश करता हूं, समझेंगे। आपके मन में जहां कहीं भी कोई भी डाउट आए आप बिल्कुल फ्री हैं उन डाउट्स को पूछने के लिए। और, अ, मेरी क्लास में एक नियम रहता है, नियम क्या रहता है कि कोई भी किसी के डाउट पर हंसेगा नहीं, क्योंकि जनरली कई बार क्या होता है ना कि जैसे कोई बच्चा डाउट पूछता है और बाकी लोगों के हिसाब से लगता है कि ये डाउट बड़ा सेंसलेस है, यूजलेस है, हैं ये क्या पूछ लिया, तो ऐसा ना करें, क्योंकि दूसरा बच्चा अगर आपकी क्वेरी नहीं है तो हो सकता है कि वो किसी दूसरे की क्वेरी हो, और आप उसको अगर ऐसा हंसते हैं तो अगली बार से वो क्वेरी नहीं पूछेगा, और अगर आप हंसेंगे तो फिर मैं ऐसे ऐसे जोक आपके ऊपर बना दूंगा कि पूरी क्लास आपके ऊपर हंसेगी। तो वो काम ना करें। और आप लोग आए हैं, टाइम लगाकर आए हैं, पैसे खर्च कर रहे हैं, तो क्वेरी कोई मन में रहनी नहीं चाहिए। इसलिए जो भी सवाल आपके मन में आए बेझिझक होकर, बेझिझक होकर आप सवाल पूछ सकते हैं। आप पूछ सकते हैं अपने पुराने सीनियर्स वगैरह से जो यहाँ पर पढ़ते हैं कि मैं क्वेरी के रिगार्डिंग कितना स्पेसिफिक हूँ, मैं जब तक बढ़ता ही नहीं जब तक सारी क्वेरी सॉल्व नहीं हो जाती है, और बच्चों से मैं बार-बार खुद पूछता रहता हूँ कि यार कोई सवाल तो पूछ लो। तो मैं बात करता हूँ पहला जीएसटी, जहाँ कहीं भी जो भी दिक्कत हो आप पूछ सकते हैं। नया सब्जेक्ट है आप सबके लिए, कभी आपने टैक्स नहीं पढ़ा है तो डेफिनेटली मन में सवाल आ सकते हैं, तो आप बेझिझक पूछिए। पहला मैं रीज़न बता रहा हूं कि पुराने सिस्टम में क्या दिक्कतें थीं जिसकी वजह से हम जीएसटी को लेकर आए। बेटा पुराने टाइम में हम जब गुड्स को मैन्युफैक्चर करते थे, गुड्स की जब मैन्युफैक्चरिंग करते थे तो इस मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर हम लोग एक टैक्स चार्ज किया करते थे, जिस टैक्स को नाम दिया करते थे एक्साइज ड्यूटी। गुड्स मैन्युफैक्चरिंग पर हम लोग क्या चार्ज किया करते थे? Excise duty. और जो ये एक्साइज ड्यूटी चार्ज की जाती थी, जब जीएसटी आया तो उस समय जो एक्साइज ड्यूटी का रेट था 12.5% था। मतलब जब जीएसटी को हमने खत्म किया तो उस समय एक्साइज ड्यूटी चलन में था और जो एक्साइज ड्यूटी चार्ज की जाती थी वो 12.5% के रेट से चार्ज की जाती थी। और कब? जब गुड्स को मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं। गुड्स की क्या कर रहे हैं? मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं। मैंने अगर ये पेन मैन्युफैक्चरिंग किया और अगर ये एक्साइज में कवर होता है तो इसकी मैन्युफैक्चरिंग पर मुझे सरकार को क्या देना पड़ेगा? जो भी इसका प्राइस होगा उसके ऊपर 12.5% एक्साइज ड्यूटी मुझे पे करनी पड़ेगी। फिर जब हम लोग इसी गुड्स को क्या करते थे? सेल करते थे। इसी गुड्स को हम लोग क्या करते थे? सेल करते थे। तो पता है सेल करने पर हमें एक सेल्स टैक्स देना पड़ता था। गुड्स मैन्युफैक्चर हुआ, एक्साइज ड्यूटी, उसी गुड्स को हम सेल कर रहे हैं तो हमें क्या देना है? Sales tax. Sales tax भी दो तरीके का हुआ करता था। एक जिसको हम लोग नाम देते थे वैल्यू एडेड टैक्स, प्यार से बोलते थे वैट। एक था central sales tax, central sales tax जिसको प्यार मोहब्बत में बोलते थे सीएसटी। क्या बोलते थे? सीएसटी। ये जो वैल्यू एडेड टैक्स था ये चार्ज किया जाता था लोकल सेल पर। लोकल सेल मतलब अगर मैं दिल्ली में रहने वाला हूं और मैं सेल भी किसी दिल्ली के ही पर्सन को कर रहा हूं तो लोकल सेल हो गई, that is within state sale हो गई। तो जो भी विद इन स्टेट सेल हुआ करती थी उनमें क्या होता था, आपका वैल्यू एडेड टैक्स चार्ज किया जाता था। और जब भी sale one state to another होती थी, एक स्टेट से दूसरी स्टेट में होती थी, तो ऐसे केस में आप लोगों से जो टैक्स चार्ज किया जाता था उसको हम लोग नाम देते थे CST, central sales tax. तो उन्होंने बाइफरगेट कर रखा था, with in state VAT charge करेंगे और आउटसाइड the state हम लोग क्या करेंगे, आपका सीएसटी चार्ज करेंगे। लोकल सेल पर जो टैक्स चार्ज होता था वो स्टेट गवर्नमेंट करती थी और इंटर स्टेट सेल पर जो टैक्स चार्ज होता था उसको सेंट्रल गवर्नमेंट कलेक्ट करती थी, लेवी करती थी, कलेक्ट करती थी। साथ में जब अगर हम लोग बात करते हैं एक स्टेट से दूसरी स्टेट में सामान बेचने की, तो अब सामान दिल्ली से सपोज उत्तर प्रदेश को जा रहा है, तो जैसे उत्तर प्रदेश के बॉर्डर में सामान एंट्री लेता था तो ऐसे में हमें एक टैक्स और देना पड़ता था। जैसी दूसरी स्टेट में हम एंट्री लेते थे और एक टैक्स क्या देना पड़ता था, एंट्री टैक्स। कौन सा टैक्स देना पड़ता था बेटा? Entry tax. अब इसी चीज को मैं आपको एक न्यूमेरिकल के माध्यम से समझाने की कोशिश करता हूं कि आखिर अगर ये मैकेनिज्म समझा लगाया जाए किसी गुड्स के सेल पर तो आखिर क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है। मैं बोलूं कि goods value of goods manufactured Value of goods manufactured suppose consider कर लेते हैं एक लाख रुपए। जो गुड्स मैंने बनाया उसकी वैल्यू कितनी आ रही है? एक लाख रुपए। अब गुड्स मैन्युफैक्चर किया तो इस पे क्या लगेगा? एक्साइज ड्यूटी लगेगी। और एक्साइज ड्यूटी कितनी लगेगी? एट the rate 12.5% लगेगी। कितना आ जाएगा? 12,500। ये हो गया आपका 1,12,500। अब आप इस सामान को क्या करोगे? सेल करेंगे भाई, बना के अपने पास थोड़ी रखा रहूँगा इस सामान को, मैं क्या करूँगा? आगे सेल करूँगा। जब भी मैं सेल करूँगा तो अब मैं क्या करूँगा? सेल्स टैक्स चार्ज करूँगा। और मान लेते हैं it's an inter state sale, inter state sale है तो मैंने क्या कर लिया? सीएसटी चार्ज कर लिया। और अगर मानते ये अनरजिस्टर्ड पर्सन को सेल है तो ऐसे में जीएसटी, अ, सेल टैक्स भी कितना? 12.5% सीएसटी अगर अनरजिस्टर्ड को लगाते थे, अनरजिस्टर्ड के ऊपर सेल करते थे तो सीएसटी का जो रेट रहता था, सॉरी सीएसटी का जो रेट था वो कई स-, अ, कई सारे रेट थे, 2%, 5%, 12%, 20%, 28%, there are lots of rates. Sale tax के कई सारे रेट्स थे। तो मैं ना तो 28% हायर रेट लेता हूँ, ना 5% लोअर रेट, रेट लेता हूँ, मैं एक न्यूट्रल एवरेज रेट, रेट ले लेता हूँ 12% का। सपोज 12% का सेल टैक्स लगाया गया, और जब सेल टैक्स लगाया जाता था अब किस प्राइस पर लगाया जाए, इस 1 लाख रुपए पर या फिर 1,12,500 पर? तो लॉ कहता था कि 1,12,500 that is including of excise. तो इसका मतलब मैंने 12% लगाया किस पर? 1,12,500 पर। अगर 12% निकालेंगे तो आप अपने अस्त्र शस्त्रों से बताइए कैलकुलेट करके कितना, 13,500। और टोटल में ये आपका हो गया 1,26,000। हाँ या ना? हाँ या ना? और जब ये सामान किसी दूसरी स्टेट में जाएगा तो क्या होगा? एंट्री टैक्स भी लगेगा, और एंट्री टैक्स लग के क्या होगा? आपका एक फाइनल फिगर आ जाएगा। क्या आपको इस सिस्टम में कोई दिक्कत लग रही है, नहीं लग रही है? क्या दिक्कत लग रही है? टैक्स ऑन टैक्स, तीन बार टैक्स लग रहा है वो एक अलग इश्यू हो गया, पर जो तीनों बार टैक्स लग रहा है उसमें टैक्स कंपोनेंट पर भी टैक्स लग रहा है। अगर मैं यहां पर 1 लाख रुपए पर टैक्स लगाता तो केवल कितना आता? 12,000 रुपए। पर मैंने टैक्स लगाया किस पर? 1,12,500, that is including excise. तो ऐसे में मेरे टैक्स का जो अमाउंट आया वो आया कितना? 13,500। अब मुझे बताओ कि जो ये सामान परचेज कर रहा होगा यूपी में, वो ये सामान आपको बेचेगा? हाँ या ना? तो ये जो टैक्सेस पे कर रहा है वो इस सामान पर, वो क्या अपनी पॉकेट से पे करेगा या आपसे रिकवर करेगा?
अगर मैं बोलूं कि मैं एक प्रोडक्ट पर चार हजार रुपए का प्रॉफिट कमाना चाहता हूं तो मैं सामान को कितने में बेच दूंगा? इकतीस में। मान लेते हैं कि यहां पर एंट्री टैक्स का अमाउंट नहीं है तो इकतीस में बेच दिया। पर अब अगर यहां पर बारह हजार का अमाउंट होता तो फिर ऐसे में मैं चार हजार रुपए का ही अगर प्रॉफिट मार्जिन अपना ऐड करता तो क्या ये फाइनल सेल प्राइस कम का होता या नहीं होता आपके लिए? तो ऐसे में कहीं ना कहीं यहां पर हम दो तीन डिसएडवांटेज डिस्कस कर सकते हैं। Number one, tax on tax. यहाँ टैक्स कंपोनेंट पर भी क्या लगा? टैक्स लगा। इसको हम लोग अपने टैक्स की लैंग्वेज में बोलते हैं कैशकेडिंग इफेक्ट। कौन सा इफेक्ट? Cascading effect. जब हम किसी टैक्स के अमाउंट पर भी टैक्स लगाते हैं तो उसको बोलते हैं कैशकेडिंग इफेक्ट। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम पुराने टैक्स सिस्टम में किसकी थी? कैशकेडिंग इफेक्ट की। और नंबर दो, इसके कारण क्या हो रहा था? जो प्रोडक्ट का रिटेल प्राइस है वो बढ़ जा रहा था। रिटेल प्राइस will increase, और रिटेल प्राइस बढ़ेगा तो ऐसे में महंगाई बढ़ेगी, तो इन्फ्लेशन को बढ़ाकर चल रहा है। अमीर आदमी को कोई फर्क नहीं पड़ता, पर गरीब आदमी के लिए कहीं ना कहीं, क्योंकि बीइंग कंजम्पशन टैक्स, जिसका टैक्स है, ज-, जो कंज्यूमर है उसी को टैक्स बियर करना है, तो जिसकी इनकम कम है उसको कहाँ से इन टैक्सेस को बियर करने के लिए पैसा आएगा? वहीं अगर कम अमाउंट रहे तो चलो समझ में आती है, पर अगर अमाउंट इतना ज्यादा होगा, बढ़ता जाएगा टैक्स पर टैक्स के कारण, तो लोगों को कहीं ना कहीं अपनी पॉकेट से टैक्सेस के ऊपर क्या होगा, ज्यादा अमाउंट खर्च करना पड़ेगा। जीएसटी को हम लोग एक चीज और नाम देते हैं कि GST is a regressive system. GST को हम लोग क्या बोलते हैं? GST is a regressive system. Regressive system means, देखो अगर मैं जीएसटी में एक सिंपल सा आपको एक एग्जांपल लेकर चलूं, सपोज ये फोन है, इस फोन को मैं भी परचेज करता हूं, एक मेरे से कम इनकम वाला भी परचेज करता है और एक मुझसे बहुत ज्यादा इनकम वाला भी इस फोन, सेम फोन को परचेज करता है। तो क्या बेस्ड ऑन our income क्या टैक्स का अमाउंट अलग-अलग होगा या टैक्स का अमाउंट सेम होगा? सेम होगा, because it is charge on the on the price of phone. मेरे स्टैंडर्ड से, मेरे इनकम से कोई फर्क नहीं पड़ता। ये जो अमाउंट चार्ज किया गया है इस फोन पर, वो तो फोन के अकॉर्डिंग चार्ज किया गया है, भाई फोन की वैल्यू इतनी है और इस पे इतना टैक्स लगेगा। तो जो मेरे से कम कमा रहा है उसको अपनी इनकम का एक हायर अमाउंट टैक्स में पे करना पड़ा, मुझसे जो ज्यादा कमा रहा होगा उसको अपनी इनकम का एक छोटा सा हिस्सा ही केवल क्या देना पड़ा, टैक्स देना पड़ा। तो इस इनडायरेक्ट टैक्स सिस्टम में गरीब और गरीब, अमीर पर कोई फर्क नहीं पड़ता। गरीब आदमी को टैक्स बर्डन जो है वो ज्यादा से ज्यादा बियर करना पड़ता है। तो ऐसे में इस सिस्टम को हम लोग नाम क्या देते हैं, रिग्रेसिव सिस्टम। एक होता है प्रोग्रेसिव सिस्टम।
बात, बात करें अगर इनकम टैक्स की, तो income tax is a progressive system. Income tax में ऐसे टैक्स नहीं लगाते कि भाई चलो सबको लाइन में खड़ा कर दी, सबसे एक एक लाख रुपए वसूल लो, नहीं, ऐसे नहीं होता। वहां पर रहता कि कम इनकम कम टैक्स, इनकम बढ़ जाएगी थोड़ा सा टैक्स का रेट बढ़ जाएगा, और इनकम बढ़ जाएगी थोड़ा सा टैक्स का रेट हम और क्या करेंगे, और बढ़ा देंगे, बहुत इनकम बढ़ जाएगी टैक्स को और हायर कर देंगे। जैसे अगर आपको केवल समझाने के लिए बात करूं, कम इनकम हम कोई भी टैक्स चार्ज नहीं करते, थोड़ा सा इनकम बढ़ती है तो हम पांच परसेंट टैक्स चार्ज कर लेते हैं, थोड़ा सा इनकम और हायर होती है हम बीस परसेंट टैक्स चार्ज कर लेते हैं, और ज्यादा होती है हम थर्टी परसेंट टैक्स चार्ज कर लेते हैं। तो ये क्या है, प्रोग्रेसिव। जिसकी जैसी प्रोग्रेस होती जाएगी उसको उतना ही टैक्स क्या होगा, बढ़ता चला जाएगा। पर इनडायरेक्ट टैक्स में बात करें तो इनडायरेक्ट टैक्स एक रिग्रेसिव सिस्टम है, ना कि प्रोग्रेसिव। तो अगर आपसे कोई पूछे तो आप इस बात को भी बता सकते हो कि indirect tax is a regressive system, not a progressive system. और इनकम टैक्स जस्ट उल्टा है, इनकम टैक्स प्रोग्रेसिव है ना कि रिग्रेसिव। तो अगर मैं यहाँ इस सिस्टम में डिसएडवांटेजेस डिस्कस करूं बेटा, तो डिसएडवांटेजेस क्या हो जाएंगे? पहला disadvantage, tax on tax, that is cascading effect, retail price will increase, retail price will increase. क्या आपको ये चीज समझ में आई या नहीं आई? आ गई। तो पुराने सिस्टम की मैं बुराइयां कर रहा हूं और बुराइयों में दो बुराइयां मैंने बता दी, टैक्स ऑन टैक्स और एक रिटेल प्राइस will increase. पर क्या जीएसटी में ये सब चीजें खत्म हुई? सवाल तो ये है कि चलो पुराने सिस्टम में कमियां थी, पर क्या वो कमियां जीएसटी के द्वारा दूर हुई या नहीं हुई? जीएसटी लाना सफल हुआ या नहीं हुआ? तो वो मैं बेटा अभी तो नहीं बताऊंगा, मैं अभी आपको जीएसटी से पहले की पोजीशन समझा रहा हूं। जब मैं अपनी नीड खत्म कर दूंगा, जीएसटी से पहले पोजीशन खत्म कर दूंगा, फिर मैं आपको बताऊंगा कि जीएसटी में आखिर कैसे काम होता है और जीएसटी में जिस तरीके से हम काम करते हैं तो क्या पुराने बाकी सारे जो भी, आ, डिसएडवांटेजेस थे क्या हमने खत्म किए उस मैकेनिज्म से या नहीं किए। तो वो मैं आपको लेटर ऑन प्रूफ करूंगा। सारे डिसएडवांटेजेस को खत्म करेंगे और बात करेंगे जीएसटी के एडवांटेजेस की, बट हमें थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं। आ जाते हैं दूसरे पॉइंट पर बात करते हैं कि आखिर क्या जीएसटी में हमें कुछ और भी डिसएडवांटेजेस थे। तो इसमें कुछ लिखने का है नहीं, इसमें कुछ लिखने का नहीं है, तो केवल मैं समझा रहा हूँ। जहां से मैं आप लोगों को लिखवाना शुरू करूंगा that is GST effective कब से हुआ, जीएसटी के एडवांटेजेस क्या हैं, और फिर हम सो ऑन बात करेंगे। ठीक है, ये तो केवल आपको समझने वाली बात है, आपको ये कहीं से नहीं पूछने जा रहा कि पुराने टैक्स सिस्टम का काम किस तरीके से होता था, उसका मैकेनिज्म क्या था। रही बात डिसएडवांटेजेस, जो एडवांटेजेस बने वो मैं सेपरेटली आपको लिखवा कर चलूंगा कि what are the advantages of GST. कोई दिक्कत नहीं। दूसरा, दूसरा केस समझते हैं कि आखिर जीएसटी आने से पहले काम कैसे होता था।
तो मैं पहले आप लोगों को समझाना चाहूँगा एक पुराने टैक्स सिस्टम का एडवांटेज, फिर उसी एडवांटेज से मैं कुछ डिसएडवांटेज की तरफ को जाऊंगा। एक ये व्यक्ति है मिस्टर अरमान, ये दिल्ली के हैं और दिल्ली में ये मान लेते हैं रजिस्टर्ड पर्सन है, रजिस्टर्ड डीलर हैं दिल्ली के। यहाँ पर एक व्यक्ति है मिस्टर वीर, ये भी दिल्ली के हैं और ये भी रजिस्टर्ड है। हुआ क्या, मिस्टर अरमान ने कुछ लोकल परचेज की। क्या किया बेटा, इन्होंने कुछ लोकल परचेज की। लोकल परचेज मतलब विद इन द स्टेट इन्होंने सामान को क्या किया, परचेज किया। तो बताओ विद इन स्टेट अगर ये सामान परचेज कर कर लाए हैं तो इन्होंने परचेज पर कौन से टैक्स का पेमेंट किया होगा, वैट या सीएसटी? वैट, क्योंकि लोकल में तो वैट लगा करता था। तो मानते हैं कि इन्होंने सामान परचेज किया फाइव लाख रुपीस का at the rate five percent VAT, at the rate five percent VAT. तो ये टोटल कितना पेमेंट करके आए होंगे सर, गुड्स के लिए पे करके आए होंगे फाइव लाख रुपीस और जो वैट है उसके लिए पे कर कर आए होंगे, वैट के नाम पर पे करके आए होंगे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज और टोटल में पे कर कर आए होंगे five lakh twenty five thousand rupees. हाँ या ना भाई, गुड्स की वैल्यू फाइव लाख, उस पर टैक्स लगा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज का, टोटल में फाइव लाख ट्वेंटी फाइव उन्होंने क्या कर दिया, पे कर दिया। अब ये सामान लेकर अपने गोडाउन आ गए, अपनी शॉप आ गए और इस सामान को उन्होंने क्या कर दिया, रीसेल कर दिया। भाई ट्रेडर हैं, डीलर हैं, रखने के लिए तो लाए नहीं है, इसको फर्दर क्या करेंगे, रीसेल कर, सेल कर देंगे। तो इन्होंने इसको क्या कर दिया, रीसेल कर दिया। डेफिनेटली कुछ प्रॉफिट भी कमाएंगे। तो उन्होंने प्रॉफिट कमाया सपोज दो लाख रुपए का और टोटल सेल कर दिया कितने का, सात लाख रुपए का। और यहाँ पर जो वैट का रेट था वो भी क्या same VAT rate five percent VAT पर इन्होंने इसको क्या कर दिया, सेल कर दिया। अब इन्होंने दूसरे कस्टमर से कितना चार्ज किया होगा, गुड्स के लिए तो सात लाख रुपए चार्ज किए होंगे, हाँ या ना, और प्लस वैट के लिए चार्ज किए होंगे कितना, five percent, that is thirty five thousand. Total में इन्होंने कस्टमर से कितना कलेक्ट किया होगा, seven lakh thirty five thousand. आप मुझसे सहमत हैं, हाँ या ना? अब जैसे ही सेल करी होगी, जैसे ही सेल की होगी, क्या सरकार इस अरमान के पास पहुंच जाएगी या नहीं पहुंच जाएगी कि भाई साहब आपने सेल करी, सेल करी तो आपने टैक्स कलेक्ट किया, टैक्स का जो पैसा है वो मेरा सरकार का है, भाई गुड्स की जो वैल्यू है that's your value, that's your amount, पर जो तुमने टैक्सेस के नाम पे पैसा किया है that's belong to me, और अगर मेरा पैसा है तो मेरा पैसा मुझे दो। सरकार इससे टैक्स का पैसा मांगेगी या नहीं मांगेगी? मांगेगी। कितना मांगेगी भैया, आपने कलेक्ट किया कितने का, थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज का। मैं बस एक बात आपसे जानना चाहता हूं कि क्या थर्टी फाइव थाउजेंड आपको देते पे अच्छा लगेगा?
क्यों? मेरा, मेरा सवाल फिर से आप लोगों से, आंसर सही आ रहे हैं, बिल्कुल सही आ रहे हैं। मैंने 35 कलेक्ट किया, आप चीजों को अपने ऊपर लेकर देखो तभी समझ में आएगा कि हाँ मेरे पास इतना जा रहा है, क्यों जाएगा, ऐसा थोड़ी होता है। हाँ देखा, हाँ <clears throat> बनिया हो, हाँ देखा, नहीं खैर मैं भी बनिया हूँ, उसमें मैं <laughs> क्या बोलूँ, चार्टर्ड अकाउंटेंट ऊपर से बनिया तो पैसे बचाने की बात तो करेगा ना, हम करनी पड़ती है। तो बेटा हमने, हमने सेल करी 7 लाख रुपए की, टैक्स चार्ज किया 5% का, 35,000 कलेक्ट किया, सरकार टैक्स मांगने आ गई और आपसे मांग रही है टैक्स दो, कितना मांगेगी? जितना आपने कलेक्ट किया 35 पर क्या आप 35 पे करोगे तो आपको अच्छा लगेगा? बिल्कुल नहीं लगेगा। आप सरकार को क्या बोलोगे, ये कोई बात हुई, अभी तो सामान परचेज करके लेकर आया था तो 25,000 रुपए दिए थे टैक्स के, दिए तो मैंने थे, आपको किसी और ने दिए भले ही, पर गए तो मेरे पास से थे, अल्टीमेटली तो मैंने बर्डन बियर किया था ना 25,000 रुपए का। अरे किसी और से चलते फिरते मैंने दे दिया कि सरकार को जाके दे देना, पर अल्टीमेटली बर्डन तो 25,000 रुपए का मैंने बियर किया ना साहब। गलत कह रहा है सही कह रहा है? सही कह रहा है। उसने कहा साहब 25,000 रुपए भले ही दिए आपको किसी और ने, पर वो 25,000 रुपए का बर्डन मेरे ऊपर पड़ा था, वो 25,000 मैंने दिए थे। तो सरकार कहते है क्या चाहता है? क्योंकि साहब मैं इतना चाहता हूं कि 35,000 मैंने कलेक्ट किया, I accept, मैं एक्सेप्ट करता हूं 25,000 मैंने कलेक्ट, 35,000 रुपए मैंने कलेक्ट किया, पर ऑलरेडी 25,000 रुपए मैं आपको दे चुका हूं, तो बचा कितना? 10,000, ये और ले लो अपना, मेरा हिसाब नक्की, खत्म, बात खत्म। क्या लॉजिकल है? लॉजिकल है। और सरकार ऐसा अलाउ करती थी, सरकार ऐसा मैकेनिज्म अलाउ करती थी। इसको हम लोग बोलते हैं आउटपुट टैक्स। आउटपुट टैक्स मतलब सेल मतलब बिजनेस से आउटपुट हो रहा है, सेल मतलब बिजनेस से हम लोग क्या कर रहे हैं, आउटपुट, परचेस को क्या बोलते हैं, इनपुट। तो आउटपुट पे जो टैक्स चार्ज किया उसको नाम क्या दे दिया, आउटपुट टैक्स। परचेस किया, परचेस पे जो टैक्स पे किया उसको नाम क्या दे दिया, इनपुट टैक्स। और आउटपुट माइनस इनपुट करके जो नेट अमाउंट बचा ये क्या गया, टैक्स पेबल। इतना सरकार को पे जाता था। इस पूरी मैकेनिज्म को बोलते थे, इस चीज को बोलते थे ITC, input tax credit. Input tax का हमने आपको क्या दे दिया, क्रेडिट दे दिया। क्या दे दिया हमने आपको, इनपुट टैक्स का क्रेडिट दे दिया। तो अर्लियर टैक्स सिस्टम में हमें जो भी अर्लियर स्टेज पर टैक्स पे करते थे उसका क्रेडिट मिल जाता था। अच्छा मैकेनिज्म है, बिल्कुल अच्छा मैकेनिज्म है, पर क्या ये जीएसटी में कैरी फॉरवर्ड हुआ? यस, जीएसटी में कैरी फॉरवर्ड हुआ, पर कुछ मॉडिफाइड रूप में। मैं आपसे बात करना चाहता हूं फिर से पिछले थोड़े से प्रोविजन पर। हम यहां पर इनपुट टैक्स क्रेडिट देते तो थे, इनपुट टैक्स क्रेडिट के नियम तो थे, पर इनपुट टैक्स क्रेडिट बहुत ही रिस्ट्रिक्टेड था। क्या था? बहुत ही restricted. Restricted in what sense? अगर मैं बोलूं कि बेटा आप लोगों ने लोकल परचेज के साथ में कुछ इंटर स्टेट परचेज करी, क्या करी आपने? कुछ इंटर स्टेट परचेज करी। सपोज मैंने दो लाख रुपए का सामान परचेज किया at the rate two percent CST, तो मैंने सीएसटी कितना पे किया? चार हजार। मैं पे कर कर आया हूं टैक्स, पर सरकार इस सीएसटी पेड का हमें क्रेडिट अलाउ नहीं करती थी। क्यों नहीं करती थी? क्योंकि ये जो लोकल टैक्स था वो कौन चार्ज कर रहा था? State government. ये टैक्स कौन कलेक्ट कर रहा था? सीएसटी सेंट्रल। तो उन्होंने कहा कि यार तुमने सेंट्रल को दिया ना वो टैक्स, मुझे स्टेट को थोड़ी दिया, मैं तो स्टेट गवर्नमेंट अपना पैसा मांग रहा हूं। लोकल वैट मतलब मैं अपना पैसा मांग रहा हूं, और मैं अपना पैसा मांग रहा हूं तो मैं उसमें से उसी अमाउंट को तो आपको एडजस्ट कर सकता हूं जो आपने मुझे भिजवाया। अरे आपने सेंट्रल को भिजवाया, मुझे क्या पता सेंट्रल को मिला नहीं मिला, कितना मिला, मैं कैसे वेरीफाई करूं, मैं नहीं दे रहा क्रेडिट। और ये क्या करते थे, बीइंग लेवी अलग-अलग गवर्नमेंट के द्वारा किया जाता था, इसलिए एक smooth input tax credit availability नहीं थी। और यहां पर आपको क्रेडिट तो मिलता था पर नो क्रेडिट ऑफ सीएसटी, आपको सीएसटी का कोई क्रेडिट नहीं मिलता था। दिक्कत है या नहीं है? मैंने टैक्स पे किया है, सब लोग मानने को तैयार हैं कि ये चार हजार रुपए टैक्स के नाम से ही मैंने पे किया है, पर गवर्नमेंट मानने को तैयार नहीं कि मैंने ये चार हजार रुपए का भी टैक्स पे किया और मुझे क्रेडिट नहीं मिलता था। पहला दिक्कत कि क्रेडिट मिल रहा है पर एक स्मूथ वे में नहीं मिल रहा, केवल लोकल परचेज का ही मैं क्रेडिट अवेल कर पा रहा हूं, इंटर स्टेट का मैं क्रेडिट अवेल नहीं कर पा रहा। दूसरा एक दिक्कत और समझाता हूं। अर्लियर लॉ में अगर बात की जाए तो गुड्स पर तो वैट लग गया, सीएसटी लग गया, पर अगर कोई अर्लियर लॉ में सर्विसेज देता था तो सर्विसेज पर पता है क्या लगता था? Service tax. और सर्विस टैक्स का जो रेट था वो था फोर्टीन परसेंट का सर्विस टैक्स प्लस एक स्वच्छ भारत सेस लगता था जीरो पॉइंट फाइव परसेंट का, और एक लगता था कृषि कल्याण सेस जीरो पॉइंट फाइव परसेंट का, और टोटल में effective rate of service tax कितना था? फिफ्टीन परसेंट। अगर मैं आपको कोचिंग दे रहा हूं तो ऐसे में मैं आपसे जो फीस कलेक्ट करूंगा उस पर अर्लियर लॉ में मुझे कितना टैक्स कलेक्ट करना पड़ता था? फिफ्टीन परसेंट। अगर दस हजार रुपए मैंने आपसे चार्ज किए तो पंद्रह percent tax that is one thousand five hundred, total में इलेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड मैं आपसे चार्ज करूंगा, पंद्रह सौ रुपए सरकार को दे दूंगा, दस हजार रुपए माय ऑब्लिक मतलब मेरा जो पार्ट रहा वो रहता था। पर यहां पर भी एक दिक्कत थी। अब दिक्कत जरा फिर से समझने की कोशिश करते हैं। मैं आपको क्लास दे रहा हूं, मुझे लैपटॉप की जरूरत पड़ रही है, मैं आपको क्लास दे रहा हूं, मुझे कम-, माइक कैमरे की जरूरत पड़ रही है, मैं आपको क्लास दे रहा हूं, मुझे माइक की जरूरत है, मैं आपको क्लास दे रहा हूं, मुझे विजुअलाइजर की जरूरत है, मैं आपको क्लास दे रहा हूं, प्रोजेक्टर की जरूरत है, स्क्रीन की जरूरत है। मैं इन सब चीजों को क्या करूंगा? परचेज करूंगा। और परचेज पे क्या करूंगा? पे करूंगा वैट। अगर लोकल परचेज कर कर आया तो वैट पे क्या होगा, और अगर इंटर स्टेट परचेज की होगी तो मैंने उस पर जीएसटी पे किया होगा, हाँ या ना?
अब सरकार को दूंगा क्या? सर्विस टैक्स। आपसे कलेक्ट किया सर्विस टैक्स, तो सरकार को भी तो सर्विस टैक्स दूंगा। अब माइनस करने की बात आएगी, कहूंगा साहब मैंने वैट पे किया। अगर वैट पे किया होगा हमें क्या फर्क पड़ता है, सर्विस टैक्स थोड़ी पे किया। हम सर्विस टैक्स में केवल किसका क्रेडिट देंगे? सर्विस टैक्स का। डिपार्टमेंट में एक दूसरे के साथ में इंटीग्रेशन नहीं था, तो हर डिपार्टमेंट एक दूसरे के टैक्स क्रेडिट को देने से मना कर देता था। वैट वाला सर्विस टैक्स का नहीं देता था, सर्विस टैक्स में वैट का क्रेडिट नहीं मिलता था। पहले, पहले, पहले जो प्रोविजन बने थे वो इसी तरीके के थे कि वैट में से वैट लो, सर्विस टैक्स में से सर्विस टैक्स लो। हाँ, सर्विस टैक्स में एक्साइज का मिल जाता था और एक्साइज में सर्विस टैक्स का मिल जाता, क्योंकि दोनों एक ही एक्ट के अंदर डील किए जाते थे, वो फिक्स था। तो ये दिक्कत है या नहीं है कि इनपुट टैक्स आप दे रहे हो पर बहुत रिस्ट्रिक्टेड वे में दे रहे हो कि इसका क्रेडिट इससे सेट ऑफ नहीं कर सकते, सीएसटी परचेज है तो क्रेडिट नहीं मिलेगा, सर्विस टैक्स से आप वैट को एडजस्ट नहीं कर सकते, वैट में आप सर्विस टैक्स का क्रेडिट नहीं दे सकते, तो बड़ा झंझट थे। पर अगर बात करें आपके जीएसटी में, तो जीएसटी में अब गुड्स और सर्विस पर कोई अलग-अलग टैक्स चार्ज नहीं होता, दोनों पे क्या चार्ज होता है? जीएसटी। और जीएसटी से जीएसटी को हम लोग क्या करते हैं? सेट ऑफ करते हैं। पहले दिक्कत क्या है कि एक वैट चार्ज हो रहा है, एक सर्विस टैक्स चार्ज हो रहा है, इसलिए आपस में क्रेडिट नहीं मिल रहा था। पर अब हम चार्ज ही क्या कर रहे हैं दोनों चीजों पर? जीएसटी। तो जीएसटी जीएसटी को मना थोड़ी कर रहा है। और यहां पे इन्होंने इंटर स्टेट क्रेडिट पर, इंटर स्टेट जो परचेज पर टैक्स पे किया जाता है जीएसटी में, उसके क्रेडिट को भी क्या किया? अलाउ किया। इंटर स्टेट परचेज पर अगर मैं कोई टैक्स पे कर, पे कर, कर आ रहा हूं, कोई जीएसटी पे कर कर आ रहा हूं, तो जो जीएसटी पे करूंगा उसका भी मुझे क्या होगा? क्रेडिट मिलेगा। तो इन अंडर जीएसटी बात की जाए तो there is a smooth chain of input tax credit, जो अर्लियर प्रोविजंस में नहीं थी। तो हम लोग यहां पर अगर एक डिसएडवांटेज निकालना चाहें तो डिसएडवांटेज क्या निकाल सकते हैं? No smooth input tax credit availability, no smooth input tax credit availability. ये कुछ दिक्कत थी हमारे पुराने टैक्स सिस्टम में। और अपार्ट फ्रॉम this अगर बात करें तो इंटीग्रेशन नहीं था एक दूसरे डिपार्टमेंट से, तो ऐसे में ह-, हर कोई व्यक्ति सही खर्चे क्लेम कर रहा है या नहीं कर रहा है उसको भी ट्रेस कर पाना बड़ा मुश्किल रहता था। तो पर इन मेन रीजंस की वजह से, मेन डिसएडवांटेजेस की वजह से हमें एक नए टैक्स सिस्टम की जरूरत थी। और नए टैक्स सिस्टम को लागू करने के लिए जो रिकमेंडेशंस थे वो सबसे पहले 2000 में दिए गए थे, ईयर 2000, कि हमारे यहाँ पुराने टैक्स सिस्टम को ख़त्म करके एक नए टैक्स सिस्टम को जीएसटी को लाना चाहिए। पर भगवान के घर में देर है, अंधेर नहीं है। और सत्रह साल बाद, केवल 17 इयर्स लेटर, हम लोगों ने अपने यहाँ जीएसटी को क्या किया, लागू किया। केवल सत्रह साल बाद हमें इंतजार करना पड़ा रिकमेंडेशंस के। हम इंडिया वाले हैं, हम वैसे भी कोई जल्दी काम करने के लिए नहीं जाने जाते हैं। इवन पिक्चरें भी बनाई जाती हैं तो उसमें भी यही दिखाया जाता है। एक पिक्चर शायद आप लोगों ने देखी होगी, बेबी करके, अक्षय कुमार की। वो सऊदी अल्डेरा से कहीं से है ना एक पेशेंट को इंडिया ला रहा होता है, उसके लिए फेक डॉक्यूमेंट बनाकर किसी हॉस्पिटल के फेक डॉक्यूमेंट बनाकर उसको अप्रूव कराना होता है। तो जैसे ही डॉक्यूमेंट आता है तो इधर से वो है ना डैनी खड़ा हुआ होता है और एक बंदा और खड़ा होता है कि रिप्लाई कर रहा होता है, अरे रुक जा भाई, हम इंडिया वाले हैं, थोड़ी सी देर लगा के रिप्लाई कर वरना शक हो जाएगा, इंडिया वाले इतनी जल्दी काम नहीं करते। <laughs> तो सत्रह साल लग गए हमको जीएसटी लाने में। सर क्या हमने जीएसटी बनाया? नहीं बेटा, हमने तो कॉन्स्टिट्यूशन भी कॉपी पेस्ट मारा है, तो हमने जीएसटी भी क्या किया होगा, कॉपी पेस्ट मारा होगा। तो सर सबसे पहले तो किसी ने बनाया होगा। हाँ, सबसे पहले किसी ना किसी ने बनाया। सर किसने बनाया और कब लागू किया? बेटा फ्रांस ने बनाया, 1954 में लागू किया। सबसे पहले who was the first country to implement VAT, uh, GST, that is, uh, France, और इन विच ईयर 1954। अगर उससे कंपेयर करें, ओ my God, रहने दो, कंपेयर मत करो, बुरा लगेगा। और देख सकते हो कि फ्रांस आज की डेट में कहाँ है और हम लोग कहाँ हैं। किसी देश की जो पॉलिसीज होती हैं उस देश की ग्रोथ में उनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन होता है। और देश की अगर पॉलिसियां अच्छी नहीं होंगी, देश की पॉलिसीज अगर अच्छी नहीं होंगी, तो ऐसे में कहीं ना कहीं देश भी तरक्की नहीं कर पाएगा। फ्रांस आज की डेट में डेवलप्ड कंट्री में, we are emerging country, we are emerging country, developing भी नहीं बोलेंगे, इमर्ज कर रहे हैं हम लोग अभी। तो ऐसे केस में अगर हम लोग बात करें तो कहीं ना कहीं पॉलिसीज मैटर कर जाती हैं। तो खैर वो एक अलग एस्पेक्ट हो गया, that is some political issues were there जिसकी वजह से हम लोग जीएसटी को इम्प्लीमेंट नहीं कर पाए। और पॉलिटिकल इशू कुछ नहीं, विपक्ष, हमारे देश का विपक्ष विपक्ष का काम करता है। अगर तुमने कुछ बोला तो हमें अपोज करना ही करना है, फिर चाहे तुमने सही क्यों ना बोला। दो, अगर, अगर हम लोग ईयर 2000 की बात करें तो, uh, then, uh, I think NDA government was there, BJP led NDA, National Democratic Alliance. तो बीजेपी की सरकार थी और ये लोग लेकर आए कि जीएसटी आना चाहिए। तब कांग्रेस मना कर दी, नहीं जीएसटी जो है वो देश विरोधी है, नहीं आना चाहिए, है ना, हमारी मांगे पूरी करो, और धरने पे आ गए कि नहीं होना चाहिए। 2004 आई, बीजेपी की गवर्नमेंट गई, कांग्रेस की गवर्नमेंट आई, यूपीए शासन आया, उन्होंने कहा कि नहीं जीएसटी आना चाहिए। अभी जो इसको ये मना कर रहे थे कि जीएसटी नहीं लाएंगे, उस जीएसटी को बोलते हैं 2004 के बाद जीएसटी आना चाहिए। अब बीजेपी वाले जो कह रहे थे कि जीएसटी आना चाहिए, वो कहते हैं नहीं जीएसटी नहीं आना चाहिए।
तो विपक्ष विपक्ष का काम करता है कि भाई तुमने कुछ बोला वो सही कैसे हो सकता है, नहीं गलत ही है, ऐसा नहीं होगा। और ऐसे 2004 से निकलते निकलते 2015 आ गया, दो बार यूपीए का शासन घूम गया और जीएसटी का कोई नामो निशान नहीं। हर बजट में जो भी फाइनेंस मिनिस्टर होता था, चाहे चिदम्बरम साहब होते थे, चाहे कोई भी होता था, हर व्यक्ति आके अनाउंस करता था कि नहीं अगली बार से जीएसटी लाएँगे, अगले दो, 2010 से जीएसटी आएगा, 2006 से आएगा, 2007 से आएगा। हर बजट में आके लोग बोलते थे कि जीएसटी लाएँगे, जीएसटी लाएँगे, पर लाता कोई नहीं था। और दिक्कत क्या थी, it's all about number game. कोई भी जब बिल आप लोग संसद में लेकर आते हो, लोकसभा में, राज्यसभा में लेकर आते हो, तो उसके लिए नंबर गेम जरूरी है। अगर आपके पास में नंबर है और आप उस बिल को पास करा देते हो, वोटिंग होती है ना, तो अगर पास करा देते हो then आप उस लॉ को क्या कर सकते हो, इंप्लीमेंट कर सकते हो। पर यूपी के पास एब्सोल्यूट मेजोरिटी नहीं हुआ करती थी, जिसकी वजह से वो कहीं ना कहीं जीएसटी इंप्लीमेंट नहीं कर पा रहे थे। पर जब 2015 आया तो मोदी जी बहुत भारी बहुमत के साथ में आए, और बहुत भारी बहुमत मतलब अकेले पार्टी के दम पर उनकी मेजोरिटी थी, और इतनी मेजोरिटी थी तो उन्होंने कहा कि है ना जीएसटी को इसी हवा में क्या करते हैं, पास कर देते हैं। और उन्होंने जीएसटी को क्या कर दिया, पास कर दिया। और आज की डेट में जीएसटी जो है वो 5 साल का हो चुका है, है ना। तो हम लोग बात कर रहे हैं जीएसटी पर, इसी जीएसटी पर जिस जीएसटी को वन सेवन टू थाउजेंड सेवनटीन से लागू किया गया। तो अब हम बात करेंगे जीएसटी लागू कब से हुआ, इफेक्टिव कहाँ पे होता है, इफेक्टिव कहाँ पे होता है, ये बात जानना हमारे लिए ज़रूरी है। आप लोगों को शायद पता है या नहीं पता कि कुछ समय पहले तक जम्मू एंड कश्मीर एक ऐसा राज्य था जहाँ पर देश के सारे प्रोविजंस एप्लीकेबल नहीं होते थे। ये बात पता है? और ऐसा क्यों था? Article 370। There was an article, Article 370, due to which all the provisions applicable in rest of India are not applicable in Jammu and Kashmir. इसके पीछे अपनी एक बहुत लंबी कहानी है, सुनोगे? यस, ठीक है। बात है आजादी के दौर की। जब भारत देश आजाद हुआ तो इसके दो पार्ट किए गए, हिंदुस्तान और एक पाकिस्तान। जैसे यूक्रेन हो सकता है रशिया में मिल जाए, हम लोग ऐसे दिन का इंतजार करेंगे जिस दिन पाकिस्तान इंडिया में मिल जाए। तो देश को दो भागों में बांटा गया, एक हिंदुस्तान और एक पाकिस्तान। और जो कश्मीर है वो आप तो जानते हैं कि बॉर्डर पर है, और पाक कश्मीर अपने आप में अगर बात करें तो बहुत ही खूबसूरत, हर कोई चाहता था कि कश्मीर हमारे पास में आए, और कश्मीर हमारे पास में आए इसके लिए मतलब जब भारत आज़ाद हुआ तो फिर उस समय भारत छोटी-छोटी कई रियासतों में बटा हुआ था। टोटल 565 करीब रियासतें थी, छोटे-मोटे राजा वगैरह बैठे हुए थे जो लोग अपनी अपनी जगह पर बैठकर शासन कर रहे थे। तो जब भारत आज़ाद हुआ तो सरदार वल्लभ भाई पटेल को एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई, लौह पुरुष जिनको हम लोग बोलते हैं, कि आप सारी रियासतों को मिलाइए और इंडिया में शामिल कीजिए। तो उसमें एक रियासत थी जम्मू एंड कश्मीर। राजा हरि सिंह, राजा हरि सिंह एक वहां पर रूल करते थे। और जब आज़ाद हुआ तो हर कोई कश्मीर को अपने यहाँ शामिल करना चाहता था और जिन्ना साहब ने, पाकिस्तान की आर्मी ने कश्मीर के कुछ हिस्से पर कब्जा करना शुरू भी कर दिया था। तो राजा हरि सिंह पहले मना कर रहे थे कि मैं इंडिया में शामिल नहीं होऊँगा, मैं इंडिपेंडेंट रहूँगा। पर जब उन्होंने देखा कि पाकिस्तान इधर से कब्जा करता हुआ आ रहा है और उनके पास कोई और उपाय नहीं है, बीइंग एन हिंदू एम्परर, उनकी भी कोशिश यही थी कि वो हिंदुस्तान में आए। और फिर उन्होंने सरदार वल्लभ भाई पटेल से एक एग्रीमेंट किया। और एग्रीमेंट क्या किया कि हम जम्मू एंड कश्मीर रियासत को भारतवर्ष में शामिल करने के लिए तैयार हैं, पर हमारी कुछ कंडीशंस हैं। और कुछ कंडीशंस क्या कि हमारे इस राज्य में कोई भी और व्यक्ति आकर ज़मीन नहीं खरीद सकता एंड ऑल। और साथ में एक उन्होंने नियम लगाया कि भारतवर्ष का कोई भी नियम जम्मू एंड कश्मीर की जनता पर तभी एप्लीकेबल होगा जब यहाँ की असेंबली उसको क्या करेगी, पास करेगी। तो बहुत सारे नियमों के रिगार्डिंग जो जम्मू एंड कश्मीर की असेंबली थी वहाँ पर मेजो-, मतलब मेजोरिटी नहीं मिल पाती थी, जिसकी वजह से वो सारे नियम जम्मू एंड कश्मीर पर एप्लीकेबल नहीं होते थे। तो बात आती कि क्या जीएसटी जम्मू एंड कश्मीर पर एप्लीकेबल था। तो चलिए शुरुआत करते हैं और अब हम लोग जो भी लिखेंगे आप उसको नोट डाउन करते हुए चलेंगे और शुरुआत करते हैं, श्री गणेश करते हैं जीएसटी का। एक हेडिंग डालते हैं। अच्छा, हेडिंग डालिए applicability of GST, applicability and effectiveness. बेटा बोलता हुआ चल रहा हूँ, कोई जरूरी थोड़ी मेरे हैंडराइटिंग को देख के लिखोगे। Applicability and effectiveness of GST. Multiple choice question आप लोगों से इफेक्टिव डेट के संबंध में भी पूछा जा सकता है कि from which date GST was effective या इंप्लीमेंटेड इन इंडिया, then आप बोलकर चलेंगे first of July 2017। GST was effective in India with effect from 1st of July 2017, 1st of July 2017, provisions of GST are applicable. अब जरा मेरी बात को सुनेंगे। 1/7/2017 को जब जीएसटी देश में लागू किया गया तो उस समय एक स्लोगन दिया गया, उस समय एक स्लोगन दिया गया और स्लोगन दिया गया one nation one tax, one nation one tax. और अगर 1/7/2017 की एक्चुअल में बात करूँ, that day GST was not effective in Jammu and Kashmir. एक तारीख को जीएसटी जम्मू एंड कश्मीर में लागू नहीं था, पर slogan one nation one tax का आ चुका था। क्या हम जम्मू एंड कश्मीर को अपने देश का हिस्सा नहीं मानते? नहीं, बिल्कुल मानते हैं, पर उस समय जीएसटी आपका लागू नहीं था। क्यों? क्योंकि तब तक जम्मू एंड कश्मीर की असेंबली ने जीएसटी के रिगार्डिंग स्वीकृति नहीं दी थी। सात जन, सात जुलाई की रही बात होगी, सात जुलाई की बात होगी, उस दिन आप लोगों का बिल जो है वहां रखा गया और आठ तारीख को स्वीकृति मिल गई थी। और आठ तारीख को अगर बोला जाए तो जम्मू एंड कश्मीर में भी क्या था, जीएसटी आपका लागू हो गया था। तो आठ तारीख को एक तरीके से बोल सकते हैं जो वन नेशन वन टैक्स का स्लोगन था वो साकार हुआ। पर अगर आपसे पूछा जाए कि इफेक्टिव कब हुआ तो आप लोग इफेक्टिव डेट क्या बोलेंगे, 1/7/2017। और आज की डेट में अगर हम लोग बात करें तो जीएसटी के जो प्रोविजंस हैं वो होल ऑफ इंडिया में एप्लीकेबल हैं, including Jammu and Kashmir, including Jammu and Kashmir. Provisions of GST are applicable in whole of India including Jammu and Kashmir, including Jammu and Kashmir. France, France was the first country to, to implement GST. France was the first country to implement GST, और वो भी कब से, with effect from 1954. 1954 में सबसे पहले फ्रांस ने सबसे पहले क्या किया था, जीएसटी को इंप्लीमेंट किया था।
अब यहाँ पे पहले मैं एक थो-, एक छोटे से वर्ड का आपको मतलब समझाऊँगा। Whole of India, then what do you mean by India? तो इंडिया मतलब इंडिया, इंडिया, इंडिया का मतलब क्या हो सकता है? कश्मीर से कन्याकुमारी तक, कच्छ से लेके कोहिमा तक, सब कुछ क्या है? इंडिया है। पर नहीं, जीएसटी में इंडिया कुछ और है। वाह सर, अभी आप जो बात करते वो क्या हो गया? क्या मतलब हमने पाकिस्तान को भी शामिल तो नहीं कर लिया? <laughs> नहीं, अभी नहीं किया है। उम्मीद पर दुनिया कायम है, वो शुभ घड़ी कब आएगी देखेंगे, है ना। तो खैर, यहाँ पर अब बात करते हैं कि आखिर इंडिया क्या मतलब क्या होगा। तो मैं आपको एक वर्ड का मतलब समझा रहा हूँ, इंडिया, इंडिया। उसके बाद मैं जीएसटी के एडवांटेजेस लिखवा दूँगा, फिर एक नए टॉपिक पर जाएँगे। इंडिया की अगर बात करते हैं तो इंडिया में हम किन-किन चीज़ों को शामिल करेंगे। तो बेटा देखो, जो टेरिटरी है हमारी, जो मैं बात कर रहा था कि कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक, कोहिमा से लेके कच्छ तक, जो भी हमारी टेरिटरी है वो तो इंडिया है ही है। अपार्ट फ्रॉम दिस हमने कुछ और चीज़ों को भी क्या किया हुआ है, इंडिया की डेफिनेशन में, इंडिया के मीनिंग में शामिल किया है। सर किन किन चीज़ों को शामिल किया है, तो चलिए समझने की कोशिश करते हैं। भारतवर्ष हमारा नीचे से इससे और अच्छा है, बस मैंने आपको समझाने के लिए ऐसी डिजाइन बन गई है मेरे से। I am not artist, है ना, this is art and I am not artist. अगर टैक्स के बारे में बात की जाए तो टैक्स अगर एक आर्ट है तो मैं उसका आर्टिस्ट हूँ, ठीक है। तो मैं बात करता हूँ आपसे, इंडिया का नक्शा कुछ इस तरीके का नीचे से है, और ये जो जहाँ लैंड एरिया खत्म होता है, इस जगह को हम लोग पता है क्या बोलते हैं? इस जगह को हम लोग बोलते हैं बेसलाइन, या फिर सर ये छापना है क्या? रुक जाओ आराम से, पहले थोड़ा सा देख लो, समझ लो, छापने की जरूरत नहीं है, मैं बाद में लिखने के लिए टाइम दे दूँगा अगर रिक्वायर्ड होगा तो। बेसलाइन या फिर हम इसको नाम देते हैं इंडियन लैंड मास। क्या नाम देते हैं? बेसलाइन या फिर इंडियन लैंड मास। इस बेसलाइन से अगर बात की जाए, इधर सब कुछ क्या है? पानी पानी है, पानी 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 पानी, ब्लू है आज, पानी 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 पानी। तो ये जो बेस लाइन से ये जो वाटर एरिया है, अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ से, यहाँ से 12 अप टू 12 नॉटिकल माइल्स तक का जो एरिया है इसको हम एक नाम देते हैं और नाम क्या देते हैं? टेरिटोरियल वाटर्स। क्या नाम देते हैं? Territorial water. सर देते होंगे, पहले ये बताओ नॉटिकल माइल्स क्या है। तो नॉटिकल माइल्स बेटा कुछ नहीं है, डिस्टेंस को नापने का पैरामीटर है, जैसे मीटर किलोमीटर उसी तरीके से नॉटिकल माइल्स। अगर हम नॉटिकल माइल्स को समझने की बात करें तो 1 nautical miles is equal to 1.8517 kilometre. तो बेटा जो बेस लाइन है उससे अगर वाटर एरियाज में बात की जाए तो अप टू 12 नॉटिकल माइल्स तक का जो एरिया है उसको हम लोग क्या नाम देते हैं? Territorial water. इसी बेस लाइन से अगर बात की जाए तो आपके जो अप टू 24 नॉटिकल माइल्स तक का जो एरिया है इसको हम लोग नाम देते हैं कॉन्टिनेंटल शेल्फ। अगर बात की जाए इसी नॉट, अ, बेस लाइन से तो इस बेस लाइन से जो आपका अप टू 200 नॉटिकल माइल्स तक का एरिया इसको हम लोग नाम देते हैं exclusive economic zone. Exclusive economic zone. Sir देते होंगे, हमें क्या लेना, बेटा हमें ही लेना देना है क्योंकि जीएसटी हमें ही पढ़ना है। और इन्होंने इंडिया की डेफिनेशन बताना शुरू करी और उसमें सबसे पहले इन्होंने नाम दिया कि India includes its territorial water, its continental shelf and its exclusive economic zone. Territorial water भी क्या है? इंडिया है। 20 नॉटिकल माइल्स तक जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ बोला जा रहा है वो भी इंडिया है। 200 नॉटिकल माइल्स तक जिसको हम एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन बोल रहे हैं वो भी क्या है? इंडिया है। जीएसटी के प्रोविजंस कहां एप्लीकेबल हैं? इंडिया में। जीएसटी के प्रोविजंस कहां एप्लीकेबल हैं? इंडिया में। इसका मतलब जिस जिस जगह को हम इंडिया लेकर चल रहे हैं वहां वहां पर हमारे जीएसटी के प्रोविजंस की भी क्या होगी? एप्लीकेबिलिटी होगी। इसका मतलब अगर मैं कॉन्टिनेंटल शेल्फ में आकर कोई सर्विस देता हूं बेटा, वहां पर जैसे ऑयल रिंग्स वगैरह मिलते हैं, कच्चा तेल एक्सट्रैक्शन का काम किया जाता है, वहां पर जाकर मैं कोई सर्विस दे रहा हूं तो क्या ऐसे में मेरी सर्विस प्रोवाइडेड इन इंडिया मानी जाएगी या नहीं मानी जाएगी? यस। और ऐसे में जो जीएसटी के प्रोविजंस होंगे वो क्या मेरी सर्विस के ऊपर लगेंगे या नहीं लगेंगे? बिल्कुल लगेंगे। तो इंडिया में हम इंक्लूड करके चल रहे हैं territorial water, continental shelf and exclusive economic zone.
कोई दिक्कत? यहीं तक नहीं रुके हैं, अभी हम इसके आगे भी बात करेंगे। इंडिया में territorial water, continental shelf, exclusive economic zone सबको इंक्लूड किया गया। इसके बाद उन्होंने कहा कि देखो भैया, जो ये नॉट, ये टेरिटोरियल वाटर है ना, ये टेरिटोरियल वाटर, इसके नीचे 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 जो सी बेड एरिया है, समुद्र सतह तक का जो एरिया है, वो भी इंडिया है। पानी पानी इंडिया नहीं है, पानी के नीचे भी समुद्र सतह तक का एरिया वो भी क्या होगा, इंडिया माना जाएगा, पर केवल समुद्र सतह तक का एरिया कहां तक, टेरिटोरियल वाटर के नीचे, not continental shelf, not exclusive economic zone, not continental shelf, not exclusive economic zone, केवल किसके नीचे, टेरिटोरियल वाटर के नीचे। और जो भी टेरिटोरियल वाटर के ऊपर का और जो टेरिटरी है आपकी, जो आपकी टेरिटरी है और जो टेरिटोरियल वाटर है, इसके ऊपर जो भी आपका एयर स्पेस है वो भी क्या है, इंडिया है। अब तक हमने केवल क्या सुना था, जमीन जमीन इंडिया है, पर आज से पानी भी इंडिया है, पानी के नीचे भी इंडिया है, पानी के हाँ ऊपर आसमान में भी क्या है, इंडिया है। यत्र तत्र सर्वत्र केवल इंडिया इंडिया है। तो जीएसटी में हम लोगों ने बात की जी इंडिया की, और इंडिया में टेरिटरी को तो हम शामिल करेंगे ही करेंगे, apart from that territorial water, continental shelf और एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन को भी इंडिया माना जाएगा। Seabed, subsoil area underlying the territorial water will be taken as India, and air space above territory and territorial water shall also be taken as India. तो इस डेफिनेशन का फर्क क्या पड़ेगा, जहां जहां इंडिया वहां वहां जीएसटी के प्रोविजंस की एप्लीकेबिलिटी रहेगी। क्या आप मेरी बात को समझ पा रहे हैं, हाँ या ना? तो ये आप लोग एक हेडिंग डाल चुके हैं इंडिया, तो लिखना शुरू करेंगे। पहले मैं लिखवाता हूं, उसके बाद अगर आपका मन करेगा तो लिख लेना, क्योंकि टर्म्स का जो मीनिंग है वो कहीं ना कहीं यहीं पे, क्योंकि मैं तो ऐसे ही लिखूंगा कि it includes its territorial water, तो टेरिटोरियल वाटर मींस what, तो वो आपको इसी डायग्राम से रहेगा, तो फिर बाद में चाहो तो नोट डाउन कर लेना, पर पहले इसको हम लोग क्या करते हैं, लिख लेते हैं, टेक्स्ट लिख लेते हैं। उसके बाद इंडिया हेडिंग डाल चुके हैं। India means its territory and also includes and includes its, uh, territorial territorial waters includes continental shelf, exclusive economic zone, seabed और subsoil area underlying, underlying the, underlying the territorial water, underlying the territorial water, underlying the territorial water, वो भी आपका इंडिया होगा। Air space above its territory and territorial waters, तो जो एयर स्पेस है वो भी क्या होगा आपका भारतवर्ष माना जाएगा। तो ये मैंने आपको मतलब बताया किसका, इंडिया का। दो बातें बता चुका, इफेक्टिव कब से हुआ, नंबर दो मैंने आपको बताया एप्लीकेबिलिटी कहाँ पे है, इंडिया में। इंडिया का मतलब क्या होगा वो मैंने आपको बता दिया। एडवांटेज थोड़ा सा बाद में लिखवाता हूँ। अब एक बात को और समझने की कोशिश करते हैं। सर ठीक है, पुराने सिस्टम में कमियां थी, एक नए टैक्स सिस्टम की जरूरत थी, तो हम लोग जीएसटी को लेकर आए। पर जीएसटी आने से दो सवाल हैं हमारे, क्या वो सारी कमियां दूर हो गई, और दूसरी बात जीएसटी आने से क्या हमने सारे के सारे पुराने टैक्सेस को खत्म कर दिया, या पुराने कुछ टैक्सेस आज की डेट में भी एग्जिस्ट करते हैं। तो मैं अब आप लोगों से जो डिस्कस करना चाहता हूं वो डिस्कस करना चाहता हूं कि क्या जीएसटी आने से सारे टैक्सेस खत्म हुए या नहीं हुए, और अगर हुए तो कौन-कौन से टैक्सेस को खत्म किया गया, हम उसके बारे में डिस्कस करना शुरू करेंगे। और आपसे एग्जाम में एक बार नहीं कई बार पूछा जा चुका है। जैसे मैंने आपको बताया कि टैक्सेस सेंट्रल गवर्नमेंट भी लेवी करती है और स्टेट भी लेवी करती है। हमारे देश का जो फेडरल स्ट्रक्चर है उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट भी है और स्टेट गवर्नमेंट भी है। स्टेट गवर्नमेंट के अपने खर्चे हैं, स्टेट गवर्नमेंट के अपने स्कूल्स हैं, अपने हॉस्पिटल्स हैं, अपने स्टेट हाईवेज हैं। स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट की बात की जाए तो उसके भी अपने खर्चे हैं, उसके भी अपने स्कूल्स, अपने हाईवे हैं, तो सबको पैसे की जरूरत, जरूरत है। तो अपने देश में कुछ टैक्सेस ऐसे हैं जो स्टेट गवर्नमेंट लेवी करती है और कुछ टैक्सेस ऐसे हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट लेवी करती है। तो जीएसटी आने से जब हमने टैक्सेस को खत्म किया, जीएसटी आने से जब हमने टैक्सेस को खत्म किया तो कुछ टैक्सेस सेंट्रल गवर्नमेंट के थे जो जीएसटी में मर्ज हो गए, जीएसटी के आने से खत्म हो गए, और कुछ टैक्सेस स्टेट गवर्नमेंट के थे जो जीएसटी के आने से खत्म हो गए। तो मैं आप लोगों से बात करना चाहता हूँ इन्हीं टैक्सेस के बारे में कि कौन-कौन से टैक्सेस को जीएसटी में, जीएसटी के आने से खत्म कर दिया गया। और आपके अलग-अलग एग्जाम में क्वेश्चन रह चुके हैं, mention any four, uh, central levies which are subsumed under GST, mention six state levy, four central levy पूछा था और six state levies which are subsumed under GST. मतलब जो टॉपिक मैं आपसे डिस्कस करने जा रहा हूं वो अगेन फिर से क्या है, आपके एग्जामिनेशन क्वेश्चन से रिलेटेड है। इसको अब अगर एक थ्योरी क्वेश्चन पे ना पूछे, आपसे अगर केवल एक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के तौर पर भी पूछना चाहे तो पूछ सकता है। वो कैसे पूछ सकता है, मैं आपको कोई भी चार टैक्सेस दे दूंगा और पूछ लूंगा कि बताइए इनमें से कौन सा टैक्सेस जीएसटी में सबज्यूम्ड हो गया या सबज्यूम्ड नहीं हुआ, और करेक्ट ऑप्शन को आपको फिर से सेलेक्ट करना पड़ सकता है। तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन अब पूछे जाने के ज्यादा चांसेस हैं। ये इजी इजी क्वेश्चन जो होते हैं ना, जब नया नया जीएसटी आया ही आया था तो ऐसे ऐसे फालतू बेकार बेकार से क्वेश्चन पूछे जाते थे, क्या बताऊं। लेट हो गए हाँ बेटे, आप लेट, लेट हो गए। अब तो क्वेश्चंस जो है वो बड़े टिपिकल टिपिकल क्वेश्चन को भी पूछा जाता है, पर स्टिल मान के चलिए बेटा कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, कुछ भी जीएसटी में टिपिकल नहीं है। तो मैं आप लोगों से बात करता हूं taxes subsumed under GST, GST के आने से कौन-कौन से टैक्सेस खत्म हुए। मैं पहले आपको समझाऊंगा सेंट्रल लेवीज, और सेंट्रल लेवी समझ जाएंगे, उसके बाद मैं आपको समझाऊंगा स्टेट लेवीज। कोई दिक्कत? शुरू करते हैं। Taxes subsumed under GST, taxes subsumed under GST. Taxes levied by central government. पहले मैं आपसे बात करूंगा कौन से टैक्सेस जो लेवी किए जाते थे किसके द्वारा, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा।
मैं आपको समझाऊं, लिखवाऊं, सॉरी, उससे पहले मैं कुछ आपको फिर से समझाना चाहता हूं और समझ जाओगे तो फिर यहाँ पे जो मैं टर्म्स यूज़ करूँगा, जो टैक्सेस लिखूँगा, आप उनको थोड़ा सा जानकार रहोगे तो समझने में आसानी रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले तो थोड़ा सा समझना, जो मैं समझा रहा हूँ वो बिल्कुल भी लिखने लायक नहीं है, केवल समझने की चीज़ है, समझ के चलेंगे। पुराने टैक्सेस के बारे में बात है ना, इसलिए कुछ भी लिखने वाला नहीं है। अगर मैं अर्लियर बात करूं तो मैंने आपको बताया, तो मैंने आपको बताया कि गुड्स की मैन्युफैक्चरिंग पे क्या लगता था, excise duty. Very good, excise on manufacturing लगा करती थी। और जो ये एक्साइज ड्यूटी लगती थी ये दो लोगों के द्वारा चार्ज की जाती थी, कुछ पर सेंट्रल गवर्नमेंट लेवी करती थी और कुछ गुड्स पर स्टेट गवर्नमेंट, कुछ पर सेंट्रल गवर्नमेंट, क्योंकि मैंने बताया बेटा हर स्टेट के अपने भी खर्चे होते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के भी खर्चे होते हैं, दोनों को रेवेन्यू चाहिए, सब पैसे का ही खेल है बेटा, पैसा पैसा, सबको पैसा चाहिए। तो स्टेट को भी सेंट्रल को सबको पैसे चाहिए। तो उन्होंने कहा कि अब ऐसे में कुछ चीज़ों पर एक्साइज ड्यूटी आप चार्ज करो, आप कलेक्ट करो, कुछ पर हम चार्ज करेंगे, टैक्स हम कलेक्ट करेंगे, अपने खर्चे चलाएँगे। तो एक एक्ट बनाया गया था, central excise act 1944, central excise act 1944, और इसमें ऑलमोस्ट सारे के सारे गुड्स को मेंशन कर दिया गया था, जिनको हम लोग एक्साइजेबल गुड्स बोलते हैं। Goods mention under excise act are known as excisable goods. और इन गुड्स पर जो टैक्स चार्ज किया जाता था वो टैक्स चार्ज कौन करता था? सेंट्रल गवर्नमेंट। मतलब जो मेन पोर्शन था एक्साइज का वो कौन लेवी कर रहा था? सेंट्रल। और जो central government excise duty levy कर रही थी यहाँ पर, वो दो नाम से लेवी कर रही थी, एक basic excise duty, basic excise duty जिसका मैंने अभी आपको बताया 12.5% का रेट था। पर सरकार चाहती कि कुछ गुड्स को महँगा किया जाए, कुछ डीमेरिट गुड्स को महँगा किया जाए। डीमेरिट मतलब जो गुड्स अच्छे नहीं है, लाइक पान मसाला, मुंह में रजनीगंधा और कदमों में दुनिया, शौक बड़ी चीज है, है ना।
आपके स्वास्थ्य से वाकिफ हैं हम, है ना। तो there are lots of pan masala brand और जिनको इस तरीके से प्रेजेंट किया जाता है कि बिना खाए आप सक्सेस नहीं ले सकते। तो मैं उन्हीं पान मसाला प्रोडक्ट के बारे में बात कर रहा हूँ। सरकार नहीं चाहती कि इन चीज़ों का कंजम्पशन बढ़े, तो उनका कंजम्पशन ना बढ़ाने के लिए सरकार ने क्या करा कि इनको थोड़ा सा हम क्या करते हैं, महँगा कर देते हैं। और महँगा कैसे करेंगे, हम इनके ऊपर टैक्सेस और लगा देते हैं। तो उन्होंने जब सेंट्रल एक्साइज एक्ट 1944 की बात की तो उन्होंने ऑलमोस्ट सारे गुड्स पर बेसिक एक्साइज ड्यूटी तो चार्ज की ही की, पर कुछ डीमेरिट गुड्स पर उन्होंने कहा कि हम बेसिक के एडिशन में क्या करेंगे, आपसे कुछ एडिशनल एक्साइज ड्यूटी और लेंगे, कुछ और ड्यूटी कलेक्ट करेंगे, जिसको नाम दे दिया एडिशनल एक्साइज ड्यूटी। क्या नाम दे दिया बच्चे? Additional excise duty. कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। तो एडिशनल एक्साइज ड्यूटी भी कुछ गुड्स के संबंध में लेवी की जाती थी। तो अगर मैं बात करूँ कि कौन से टैक्सेस सबज्यूम्ड हुए, तो मैं बोलता हूँ basic excise duty and additional excise duty. तो आप समझ पाओगे कि है ना, बेसिक से मतलब क्या है, जो ऑलमोस्ट सारे गुड्स पे लगती थी। एडिशनल एक्साइज ड्यूटी से मेरा मतलब क्या है, जिनको डीमेरिट गुड्स पर सेंट्रल एक्साइज एक्ट 1944 के अंदर लेवी किया जाता था। अब बात आ जाती है ऐसे गुड्स जिन पर एक्साइज ड्यूटी स्टेट गवर्नमेंट लगाती थी, और पहला आइटम था alcoholic liquor, liquor for human consumption. कितना अंग्रेजी में बोला तो कितना इसकी खूबसूरती बढ़ गई, alcoholic liquor for human consumption. Hindi भाषा में बोले तो शराब, कितना चीप टाइप का लग रहा है बोलने में, पर अंग्रेजी में देख रहे हो कितना खूबसूरती बढ़ जाती है। अजीब चीज है। अजीब चीज किस सेंस में? अजीब चीज की बात करूँ तो अजीब चीज किस सेंस में? आपके स्टेटस के अकॉर्डिंग आपको नाम देती है। कोई रईस आदमी पीता है तो हम बोलते हैं ही is alcoholic. कोई मीडियम क्लास आदमी पीता है हम बोल देते हैं शराबी। कोई रोड साइड आदमी पी के पड़ा होता है तो बोल देते हैं बेवड़ा। कंजम्पशन सेम चीज का है, पर आपके स्टेटस के अकॉर्डिंग हम नाम देकर चलते हैं। तो वही शराब की बात हो रही है, उसी अल्कोहलिक लिकर की बात हो रही है फॉर ह्यूमन कंजम्पशन। ठीक है, इस पर जो भी एक्साइज ड्यूटी लेवी की जाती थी वो कौन लेवी करता था? आपकी स्टेट गवर्नमेंट। इसी तरीके से ओपियम, हेम्प और नारकोटिक्स आइटम। ओपियम मतलब अफीम, हेम्प मतलब भोले बाबा का प्रसाद, भाँग? हम भाँग नहीं पीते, नशा नहीं करते भैया, हम प्रसाद लेते हैं बस, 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 बस प्रसाद का कोई दे रहा तो मना कोई करता है क्या? नहीं, हमारे में मना करते हैं प्रसाद को, नहीं करते तो ले लेते हैं बस। मैंने एक बंदे को देखा, वो तो कहता है शराब नहीं नहीं, मैं तो बस भैरव बाबा का कभी कभी प्रसाद ले लेता हूँ, <laughs> प्रसाद समझ के पी लेता हूँ साहब, बस वही हो जाता है, बाकी है ना कभी शराब को हाथ नहीं लगाया मैंने। मैंने, चलो ठीक है भैया। तो वही हेम्प की बात हो रही है, होली आती है तो इसकी डिमांड बढ़ जाती है, है ना। हाँ कब है होली है? हाँ तो तुम्हें बड़ा याद है। चलो खैर, तो ये alcoholic liquor for human consumption, opium, ही अफीम, हेम्प आपका भाँग और नारकोटिक्स जो आइटम्स हो गए, इनके मैन्युफैक्चरिंग पर जो आपका एक्साइज लगाया जाता था वो किसके द्वारा लगाया जाता था? स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा लगाया जाता था। पर कुछ जगह पर दिक्कत आई। दिक्कत आ गई कहां पर? कफ सिरप पर दिक्कत आ गई। क्या दिक्कत आ गई सर? समझते हैं, इसके मेरिट्स को समझते हैं। अगर कफ सिरप को हम एज ए आर्टिकल के तौर पर बात करें तो ये किस कैटेगरी के अंदर कैटेगराइज होता है? मेडिसिन्स, मेडिसिन्स हाँ या ना? तो अगर इनके इंग्रेडिएंट्स के अकॉर्डिंग बात की जाए तो इसमें क्या शामिल है? अल्कोहल। बहुत डिमांड है बिहार में आजकल इस कफ सिरप की, जब से बैन हुआ है। तो अल्कोहल इसमें कहीं ना कहीं शामिल है। पी लो, नींद आना शुरू हो जाएगी। अब अगर बात की जाए तो सर अगर हम कफ सिरप को मेडिसिन मानकर चलें तो मेडिसिन तो स्टेट वाले कॉलम में कहीं मेंशन है नहीं, तो इसका मतलब इस मेडिसिन पर जो एक्साइज ड्यूटी लेवी होनी चाहिए वो कौन करेगा लेवी? सेंट्रल। पर अगर इसके इंग्रेडिएंट्स के अकॉर्डिंग बात की जाए तो it contains alcoholic liquor for human consumption, तो इसके अकॉर्डिंग जीएसटी को, इस पर जो एक्साइज है वो कौन चार्ज करना चाहिए? स्टेट गवर्नमेंट। लड़ाई हो गई, वो क्या हम करेंगे, वो क्या हम करेंगे, वो क्या हम करेंगे, हम करेंगे। ठीक, पैसे की बात है, जिसको चार्ज करने को मिलेगा उसको रेवेन्यू भी जनरेट होंगे। तो ऐसे में जब बात आर्गुमेंट पर आ गई तो उन्होंने एक नया एक्ट ही बना दिया और एक नया एक्ट बनाया गया, medicinal and medicinal and toilet preparation act 1955, medicinal and toilet preparation act 1955, और उसमें मेंशन किया गया इन सारे आइटम्स को और कहा इनमें जो भी एक्ट में आइटम मेंशन होंगे उस पर एक्साइज लेवी करने की जो पावर होगी वो विद सेंट्रल गवर्नमेंट होगी। तो इसका मतलब सेंट्रल एक्साइज एक्ट के apart, central act, excise act 1944 के अपार्ट हम एक्साइज ड्यूटी चार्ज करते हैं, central government excise duty charge करती है ऐसे आइटम्स पर जो आइटम्स हमारे medicinal and toilet preparation act में क्या है, मेंशन है। तो इसका मतलब हम यहाँ पर एक और बात कर सकते हैं, Excise duty on items mentioned under medicinal and medicinal and toilet preparation act 1955। तो अगर मैं आप लोगों से बोलूं कि देखो, अगर मैं बोल दूं केवल एक्साइज सबज्यूम्ड हो गया तो कौन सा एक्साइज, सेंट्रल वाला, स्टेट वाला, सेंट्रल में भी कौन सा वाला excise, basic excise duty, additional excise duty या excise duty on the items which are mention under toilet and preparation act 1955। इसलिए मैं आपको ये सब चीज समझा रहा हूँ। इसलिए मैं केवल ऐसा नहीं बोल सकता कि केवल एक्साइज सबज्यूम्ड हो गया, there are lots of taxes under excise. तो मुझे पर्टिकुलर वन टू वन बात करनी पड़ेगी कि कौन सबज्यूम्ड हुआ, कौन सा सबज्यूम्ड नहीं हुआ। तो बेटा अब मैं आप लोगों को जो लिखवा रहा था वहां पर आ जाएंगे। सब टैक्सेस सबज्यूम्ड अंडर जीएसटी, और पहला मैं बता रहा हूँ taxes levied by central government, और यहाँ पर हम लोग पहला पॉइंट लिखेंगे basic excise duty and additional excise duty under Central Excise Act 1944। ये खत्म हो चुकी है, आज की डेट में इसका कोई भी एग्जिस्टेंस नहीं है। नंबर दो, excise duty on items mentioned under items mentioned under demerit, cigarettes हो गया, आपके पान मसाला हो गए, ये सब डीमेरिट में आ जाते हैं। Excise duty on items mention under medicinal and toilet preparation act 1955।
नंबर थर्ड, नंबर थर्ड समझाने से पह-, लिखवाने से पहले फिर से मैं कुछ समझाना चाहूँगा। अब देखो मैं वर्ड्स जो लिख रहा हूँ आपको शायद इसमें कोई क्वेरी हो, हो ही नहीं रही होगी, क्योंकि आप लोग पहले इन सब चीज़ों को क्या कर चुके हो, समझ चुके हो। और अगर स्टिल कोई क्वेरी है तो आप मुझसे पूछ सकते हो। कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं? चलिए आगे की कहानी सुनते हैं। जब हम लोग पहले बात करते हैं तो आप लोग जानते होंगे कि हमारे यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, इंपोर्ट भी करते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट भी करते हैं। इंपोर्ट मतलब किसी दूसरे देश से इंडिया में सामान लेकर आए, एक्सपोर्ट मतलब देश से किसी दूसरे देश में सामान हम लोगों ने भेजा। और इंपोर्ट करने पर इंपोर्ट ड्यूटी, एक्सपोर्ट करने पर एक्सपोर्ट ड्यूटी का हमें क्या करना पड़ता है, पेमेंट करना पड़ता है। समझते हैं, कहीं सुना है, जानते हैं ये सब चीजें। और अगर इंपोर्ट और एक्सपोर्ट को अगर हम लोग बच्चे डिस्कस करें तो इन दोनों को हम लोग डिस्कस करते हैं किसमें, कस्टम्स में, कस्टम ड्यूटी में। क्या बोलते हैं, कस्टम ड्यूटी। तो कस्टम ड्यूटी पर अगर बात करें तो सीए फाइनल लेवल पर कस्टम ड्यूटी का डिस्कशन किया जाता है। तो कस्टम ड्यूटी में हम लोग दोनों चीजों को शामिल कर रहे हैं, इंपोर्ट को और एक्सपोर्ट को। इंपोर्ट पर इंपोर्ट ड्यूटी, एक्सपोर्ट पर एक्सपोर्ट ड्यूटी। मैं थोड़ा सा आपसे इंपोर्ट के बारे में जानकारी देना चाहता हूं, और जब आप थोड़ा सा इंपोर्ट के बारे में जानकारी ले लोगे तो मैं आपको अपने अगले टैक्स जिसको हमने जीएसटी में सबज्यूम्ड किया उसको समझा पाऊंगा, उसको लिखवा पाऊंगा। शुरू करें, करें शुरू। हम जब भी किसी गुड्स को इंपोर्ट करते हैं तो हमें इंपोर्ट ड्यूटी पे करनी पड़ती है। और इंपोर्ट ड्यूटी पहले कैसे कैसे लेवी की जाती थी, जरा इस बात को समझने की कोशिश करते हैं। इंपोर्ट ड्यूटी पहले कैसे कैसे लेवी की जाती थी, इस बात को समझने की कोशिश कर रहे हैं। Value of goods imported, value of goods imported, आपने जो वैल्यू, अ, गुड्स इंपोर्ट किया उसकी जो वैल्यू है कितनी है, मान लेते हैं 10 लाख। तो जब आप गुड्स इंपोर्ट करोगे तो सबसे पहले इस पर एक टैक्स लगता है, बेसिक कस्टम ड्यूटी। और जो बेसिक कस्टम ड्यूटी है वो पता है कितनी है आज की डेट में, 10%। कितनी है बच्चे, 10%। कितनी है, 10%। तो अब आपने 10 लाख रुपए का अगर सामान इंपोर्ट किया तो आप इस पर कितना कस्टम ड्यूटी दे दोगे, 1 लाख, और टोटल कितना आ जाएगा, 11 लाख। इतना अगर डिस्कस किया जाए ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, पर इतने प्रोविजंस रहने से हमारे जो देश का डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर था, कौन डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर था, उसको कुछ दिक्कत होना शुरू हुई।
मैं ये बिफोर जीएसटी समझा रहा हूं अभी आपको। तो बिफोर जीएसटी अगर केवल बेसिक कस्टम ड्यूटी को लेवी किया जा रहा था तो ऐसे में जो डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर था उसको दिक्कत हुई। तो उसको क्या दिक्कत? उसको दिक्कत थी, समझेंगे। उसने कहा कि साहब अगर आप केवल बेसिक कस्टम ड्यूटी लेवी करके छोड़ दोगे तो ऐसे में कहीं ना कहीं हमारी जो डोमेस्टिक इंडस्ट्री है, हमारी जो डोमेस्टिक इंडस्ट्री है वो कहीं ना कहीं हार्म होगी। सरकार ने कहा कैसे हार्म हो जाएगी? क्योंकि साहब देखो, मैं ठहरा एक इंडिया का मैन्युफैक्चरर और एक मान लेते हैं इंडिया के बाहर का मैन्युफैक्चरर। इंडिया के बाहर तो एक्साइज नहीं लगता, एक्साइज इंडिया में लग रहा है। मैं सामान बना रहा हूं तो मैं उस सामान पर एक्साइज चार्ज करता हूं, एक्साइज अब मैं कस्टमर से ही रिकवर करूंगा, पर इंडिया के बाहर वाले व्यक्ति ने तो एक्साइज चार्ज नहीं किया होगा। तो कहीं ना कहीं एक्साइज वाले अमाउंट से अगर मान लें कि मेरा प्राइस गुड्स का उसका प्राइस दोनों का सेम है, एक लाख रुपए उसका प्राइस है, एक लाख रुपए मेरा प्राइस है, तो ऐसे में कोई कस्टमर आप बताओ मुझसे परचेज करना पसंद करेगा या इंपोर्ट करना पसंद करेगा? क्योंकि इंपोर्ट करना पसंद करेगा। क्यों? क्योंकि वो तो केवल एक लाख रुपए ही चार्ज करेगा, मैं एक lakh plus custom duty levy करूंगा। तो ऐसे में आपके देश के जो टैक्सेस हैं वो हमारे जो डोमेस्टिक इंडस्ट्री है उसको हार्म कर सकते हैं। सरकार ने कहा बात तो बिल्कुल सौ टका सही कह रहे हो। तो सरकार ने कहा क्या करें, क्या करें, क्या करें, क्या करें, क्या करें, क्योंकि अच्छा दूसरे देश में तो एक्साइज नहीं लगती, तो हम ऐसा करते हैं जब भी आप गुड्स इंपोर्ट करोगे तो इस पर एक्साइज पेड नहीं है, तो हम ऐसा करते हैं एक्साइज के इक्वल, एक्साइज के इक्वल हम इंडिया में ही एक टैक्स चार्ज और कर लेते हैं, जिसको उन्होंने नाम दिया काउंटर वेलिंग ड्यूटी। इसको प्यार से बोल देते हैं सीवीडी। और ये क्यों लगाया गया? तो टू कंपनसेट एक्साइज। और इसका जो रेट था, रेट भी क्या होता था? Rate equal to excise duty in India. Same और सिमिलर गुड्स अगर इंडिया में बनाया जाता है तो उस पर कितना एक्साइज लगता है, उसके इक्वल क्या था? उन्होंने कहा हम आपको क्या करेंगे, एक्साइज ड्यूटी लेवी कर दे, एक्साइज ड्यूटी को कंपनसेट करने के लिए काउंटर वेलिंग ड्यूटी लेवी कर देंगे। अब बताओ क्या एक्साइज की वजह से प्राइस में कोई अंतर आएगा? लाख रुपए का सामान उसका भी, लाख रुपए का मेरा भी। मैंने इंडिया में मैन्युफैक्चर किया, मैंने एक्साइज ड्यूटी लेवी कर ली, उसका सामान इंडिया में आया तो उससे हम लोग क्या कर, क्या कर रहे हैं, एक्साइज के इक्वल एक काउंटर वेलिंग ड्यूटी चार्ज कर रहे हैं। अब दोनों का प्राइस सेम हो जाएगा या नहीं हो जाएगा? तो क्या अब डोमेस्टिक इंडस्ट्री हार्म हो सकती है? तो उन्होंने कहा कि ड्यू टू एक्साइज अब डोमेस्टिक इंडस्ट्री हार्म नहीं हो सकती, पर हार्म अभी भी हो सकती है बाय अदर फैक्टर्स। ओके, मतलब क्योंकि हमने मैन्युफैक्चरिंग पर एक्साइज को तो कंपनसेट कर दिया, मैन्युफैक्चरिंग करने के बाद हम सामान को बेचते हैं तो सिल टैक्स चार्ज करते हैं या नहीं करते हैं? क्या इस गुड्स पर सिल टैक्स चार्ज होगा? कि नहीं होगा। दूसरे देश में सिल टैक्स थोड़ी लग रहा है। अरे हाँ या ना?
सेल टैक्स तो इंडिया में लगा रहे हैं ना, क्योंकि साहब अगर मैं एक लाख रुपए का सामान plus excise plus sale tax लगाऊँगा, आपने एक्साइज को कंपनसेट कर दिया पर सेल टैक्स को भी कंपनसेट नहीं किया, तो कहीं ना कहीं सेल टैक्स के अमाउंट से अभी भी ये इंपोर्टेड गुड्स सस्ता होगा या नहीं होगा? होगा। नहीं तो क्या चाहते हो? हम चाहते हैं सेल टैक्स को भी क्या किया जाए, कंपनसेट किया जाए। तो सेल टैक्स को कंपनसेट करने के लिए उन्होंने पता है क्या किया, एक और काउंटर वेलिंग ड्यूटी लगा दी जिसको नाम दे दिया स्पेशल सीबीडी। इसको नाम क्या दे दिया? Special CBD. और स्पेशल सीबीडी भी यहाँ पे लेवी हो जाएगी, यहाँ पे लेवी हो जाएगी, और आपका टोटल एक्साइज ड्यूटी, टोटल जो कस्टम ड्यूटी होता था वो आ जाया करता था। पर अब एक बात बताओ, एक्साइज को कंपनसेट करने के लिए हम लोगों ने काउंटरवेलिंग ड्यूटी लगाई थी, अब बेचारा एक्साइज ही नहीं रहा, तो क्या ये रहना चाहिए? नहीं, एक्साइज को तो कंपनसेट कर रहे थे, अब अगर एक्साइज ही नहीं है तो क्या काउंटरवेलिंग ड्यूटी लेवी होनी चाहिए? बिल्कुल नहीं। इक्वल टू एक्साइज लगा रहे थे, अब जब एक्साइज ही नहीं लगा रहे उस गुड्स पर तो फिर काउंटरवेलिंग ड्यूटी का भी कोई रेलिवेंस नहीं रह गया। सेल टैक्स लगा रहे थे, अब हम सेल टैक्स क्या कर चुके हैं, खत्म कर चुके हैं। तो ऐसे में सेल टैक्स को कंपनसेट करने के लिए स्पेशल सीबीडी लगाई गई थी, तो अब इसका भी एग्जिस्टेंस क्या होना चाहिए, खत्म होना चाहिए। तो कहा वेरी गुड, आ जाओ ऊपर और तीसरे पॉइंट में लिख दो इन दोनों को, countervailing duty and special countervailing duty, countervailing duty and special countervailing duty, CVD special CVD जो अंडर कस्टम्स चार्ज की जाती थी। कोई दिक्कत बच्चे, कोई दिक्कत? पक्का पक्का समझ पा रहे हो ना कि कौन कौन से टैक्सेस को खत्म कर रहे हैं और ये कहाँ लगते थे, कैसे लगते थे, क्यों लगाए जाते थे। Point number four, central sales tax, जिसको हम सी एस टी बोलते थे। क्या हम यहाँ पे वैट लिख सकते हैं बच्चों? क्या इस कॉलम में मैं वैट लिख सकता हूं? नहीं लिख सकता। क्यों नहीं लिख सकता? क्योंकि मैं केवल वो टैक्सेस डिस्कस कर रहा हूं जो सेंट्रल गवर्नमेंट लगाती थी, जिनको जीएसटी में मर्ज कर दिया, हाँ या ना? और मैंने अभी थोड़ी देर पहले क्या समझाया था कि वैट कौन लेवी करता था? Very good. Point number five, service tax. Service tax आप लोग जानते हैं कि जो सर्विसेज पर लगाया जाता था। और point number six and last, point number six and last, surcharge and surcharge and cesses levied in respect of goods and service. अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको समझाया था सर्विस टैक्स, तो मैंने कहा था सर्विस टैक्स का जो रेट था वो था बच्चे 14%, और उसके 14% के एडिशन में हम लोग क्या करते थे, 0.5% स्वच्छ भारत सेस लगाते थे और 0.5% कृषि कल्याण सेस लगाते थे, और टोटल में effective rate of service tax was 15%। तो जो सेस लगाया, सर्विस टैक्स तो हमने यहाँ पे खत्म कर दिया 14%, पर बाकी बचा सेस 0.5% का कृषि कल्याण सेस, 0.5% का, अ, स्वच्छ भारत सेस, क्या वो लेवी होता रहेगा? नहीं, उसको भी क्या कर दिया, खत्म कर दिया। सर एक बात जानना चाहते हैं, पूछो सर ये सेस क्या होता है, ये टैक्स क्या होता है, क्या इनमें कोई अंतर होता है या दोनों चीजें सेम है? तो बेटा अंतर होता है, सेस भी एक तरीके का टैक्स का ही पार्ट है, पर इनमें एक बेसिक डिफरेंस रहता है। Cess is a part of tax levied by government, but एक बेसिक छोटा सा अंतर है, और अंतर पता है क्या है? टैक्स के नाम पर जो भी अमाउंट कलेक्ट किया जाता है, किसके नाम पर? टैक्स के नाम पर जो भी अमाउंट कलेक्ट किया जाता है, that can be used, utilise for any purpose, like for defence, like for security, like for infrastructure, like for education, like for health. किसी भी जगह आप इस पैसे को क्या कर सकते हो, यूज कर सकते हो। But when amount is collected in the name of cess, then that can be used only for the purpose for which it is collected. जिस पर्पस के लिए इसको कलेक्ट किया गया है, केवल आप इसका यूटिलाइजेशन उसी पर्पस के लिए कर सकते हो। स्वच्छ भारत सेस, मतलब यहाँ पे जो सेस कलेक्ट किया गया है वो किसके लिए? स्वच्छ भारत के लिए। तो भारत को स्वच्छ रखने में ही केवल इस अमाउंट का यूटिलाइजेशन हो सकता है। कृषि कल्याण सेस, तो इसमें हम लोग जो है इसका यूटिलाइजेशन करेंगे वो केवल किसके लिए? फार्मर वेलफेयर के लिए। फार्मर्स वेलफेयर के लिए। इसके अपार्ट हम इसको किसी और चीज के लिए यूटिलाइज नहीं कर सकते। पर टैक्स का अमाउंट हम किसी भी पर्पज के लिए क्या कर सकते हैं, यूटिलाइज कर सकते हैं। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत? अच्छा, क्लास है क्या आप लोगों की? करते हैं। तो हम लोग बात कर रहे थे सेस की। अब देखो जरा यहाँ पे वर्ड्स को जरा फिर से थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे। लिखा है सेस और surcharge levied in respect of goods and services. केवल कौन से गुड्स और कौन से सरचार्ज, जो, अ, सॉरी, कौन से सरचार्ज एंड कौन सा सेस जो केवल गुड्स और सर्विस से रिलेटेड है। अगर मैं आप लोगों से बोलूं कि इनकम टैक्स में हम लोग क्या करते हैं, एक सेस चार्ज करते हैं 4% का, नाम देते हैं education health, uh, health and education cess. क्या नाम देते हैं? हेल्थ एंड एजुकेशन सेस। और लेवी कर रहे हैं किस पर? On income, on income. तो क्या वो खत्म हो गया होगा जीएसटी आने से?
नहीं। क्यों? क्योंकि that was not in relation to goods and service. केवल सेस और सरचार्ज भी कौन सा? जो गुड्स और सर्विस के संबंध में। अपार्ट फ्रॉम अगर किसी और चीज के संबंध में सेस चार्ज किया जा रहा है वो जीएसटी के आने से खत्म नहीं हुआ, वो आज की डेट में एज it is continue चलता रहेगा। Basic custom duty, custom duty sir कौन चार्ज करता है, सेंट्रल या गवर्नमेंट? तो मैं आपको बता दूँ सेंट्रल गवर्नमेंट चार्ज करती है। कस्टम ड्यूटी कौन चार्ज करता है? Central government. अब मैं आपसे पूछूँ क्या जो बेसिक कस्टम ड्यूटी है, जो ये बेसिक कस्टम ड्यूटी है, क्या ये जीएसटी में सबज्यूम्ड हो गई? क्या ये जीएसटी में सबज्यूम्ड हो गई? नहीं। केवल हमने किसको किया? सीवीडी और स्पेशल सीवीडी। इसका मतलब इंपोर्ट के केस में आज की डेट में ये 10% बेसिक कस्टम ड्यूटी क्या होती होगी? लेवी होती होगी। मैंने ऊपर कहीं पर भी नहीं लिखा है, अगर बात करें तो मैंने कहीं पर भी बेसिक कस्टम ड्यूटी नहीं जिक्र किया है। इसका मतलब बेसिक कस्टम ड्यूटी को जीएसटी में सबज्यूम्ड नहीं किया गया। समझ रहे हो ना मेरी बात? अरे हाँ या ना? यस। तो अब आ जाते हैं स्टेट लेवी भी समझाई दूँ। हाँ ओवरडोज हो गई, अभी तो स्टार्ट हुआ। वही तो देखो अभी तक एक पेज नहीं लिखा होगा आप लोगों ने, है ना? यार बाहर क्लास है एक लोगों की, पर कोई बात नहीं, 10 मिनट लगेंगे, 10 मिनट में निपटा देते हैं, है ना? टॉपिक को अधूरा छोड़ के जाऊँगा अच्छा नहीं लगेगा आपको भी और मुझे भी। पॉइंट नंबर 2 पर आ जाते हैं, taxes levied by central, uh, state government. Number A, number A value added tax, entry tax, entertainment, entertainment and entertainment tax. बोला 3 बार पर लगता एक ही बार है। ये लगता था जैसे सिनेमा हॉल्स वगैरह में आप लोग जब जाते थे तो जो टिकट परचेज करते थे तो हो सकता है आपने देखा हो कि बाइफर्केशन अगर मिलता हो तो उस पर लिखता होगा वैल्यू ऑफ टिकट और उसके बाद में एंटरटेनमेंट टैक्स। तो वो एंटरटेनमेंट टैक्स भी क्या हो गया, खत्म। Tax on betting Gambling and lottery. Hawk betting gambling गंदी बात, हाँ बेटा बिल्कुल गंदी बात, नहीं खेलते, पर इस पर टैक्स लगता था। सर ये तो लीगल ही नहीं है। बेटा ये लीगल है कुछ स्टेट्स में, जैसे स्टेट गवर्नमेंट के पास पावर है, कौन लेवी कर रहा था? State government. तो स्टेट गवर्नमेंट के पास पावर थी, वो चाहे तो अपने स्टेट में बैटिंग गैम्बलिंग लॉटरी वैलिड कर सकते हैं, चाहे तो वो वैलिड नहीं कर सकते। जैसे दिल्ली है, दिल्ली में ईमानदार सरकार है तो वो कहती है कि हम लॉटरी नहीं खेलने देंगे, तो ऐसे में लॉटरी खेलना यहाँ क्या है, इलीगल है। पर वहीं आप महाराष्ट्र जाएँगे, पंजाब जाएँगे, हरियाणा जाएँगे, यहाँ पर आपको क्या होगा, लॉटरी के टिकट मिल जाएँगे। नॉर्थ ईस्ट जाएँगे, त्रिपुरा, मेघालय वगैरह, यहाँ पर आपको खुद सरकारी क्या होंगे, काउंटर मिलेंगे लॉटरी के। तो लॉटरी से भी सरकार को एक सब्सटेंशियल रेवेन्यू कलेक्ट होता है और सरकार चाहे तो अपने राज्य में लॉटरी खेलना लीगल कर सकती है, और अगर लीगल नहीं कर रही है then it is illegal, then it is illegal. Go Goa gone, आप गोवा जाकर देखो तो आपको कैसीनो खूब सारे मिलेंगे। डाल्टन बहुत बड़ा नाम है, उनमें अगर बात करें तो डाल्टन के मतलब शिप मिलेंगे, शिप में कैसीनो चल रहे हैं। भारतीय जमीन पे कैसीनो नहीं खोल सकते, मत खोलो, शिप में खोल देंगे पानी में, कोई दिक्कत वाली बात थोड़ी है। तो आज की डेट में बेटा बैटिंग गैम्बलिंग भी हो रही थी। बैटिंग गैम्बलिंग पे जो टैक्स था वो स्टेट गवर्नमेंट कलेक्ट करती थी, पर now it is subsumed under GST. Race course club Delhi में माननीय प्रधानमंत्री जी का जहाँ आवास है उससे जस्ट पीछे की तरफ को है रेस कोर्स क्लब। हर मंगलवार रेस होती है, हर मंगलवार रेस होती है। आज सोमवार है, कल रेस होगी। वहाँ पर घोड़े पे जाकर आप जिस पर चाहो पैसे लगाओ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं हो। वहाँ साफ-साफ जो काउंटर्स होते हैं जिस पे जाके पैसे लगाते हैं उस पर साफ-साफ लिखा होता है कि पाँच सौ रुपये का लगाओगे तो इसमें इतना रुपए का बैट होगा, बाकी इतना टैक्सेस है। तो वो टैक्स कौन सा है? जीएसटी। हर मंगलवार। Tax on advertisement, tax on purchase, <clears throat> ठीक है, तो ये कुछ टैक्सेस होते थे। और surcharge and cess levied by state government In relation to goods and service आपका क्या हो जाएगा, जीएसटी में सबज्यूम्ड कर जाएगा। तो ये कुछ स्टेट लेवीज हैं, ये कुछ आपकी स्टेट लेवीज हैं जो आपकी जीएसटी में क्या कर दी गई, सबज्यूम्ड कर दी गई। उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको किसी भी तरीके से कोई भी दिक्कत नहीं होगी। जितना भी लिखवाया है सब में से अब तक एग्जामिनेशन क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं। इंडिया के मीनिंग की बात करें वो आपके प्रैक्टिकल नॉलेज के लिए ज़रूरी है। इफेक्टिव डेट से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। सेंट्रल और स्टेट लेवीज जो है इनसे सवाल पूछे जा चुके हैं, आगे भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो हम ऐसा करते हैं, आज की क्लास को इतना ही रखते हैं, बाकी हम लोग कंटिन्यू करेंगे अपने अगली क्लास में। Till then have a good time, take care, tata, bye bye, good night.